Good evening प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं सभी लोग? तो बच्चों आज आपके सामने कल बायो TOPIC TEST SERIES है, उसका RAPID FIRE स्टार्ट हो रहा है। अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार सबको। यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिशन है, उसके तहत हमारा RAPID FIRE होगा। Bio TOPIC TEST SERIES purely NCERT based होती है और biology के लिए प्योरली डिजाइंड होती है, जिसे आप biology में अच्छे से 360 में 360 ला सकें। थैंक यू राहुल जी। राहुल सर कैसे हैं आप? चलिए हम लोग बात करते हैं बेटा। तो RAPID FIRE, इसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस भी रहेगा, फिल इन द ब्लैंक रहेगा। टॉपिक है आज का structural organisation animals, cell the unit of life and reproductive health. Structural organisation in animals मैं कराऊंगा आपका, cell the unit of life Shailendra sir कराएंगे और Reproductive Health आपका avinash sir कराएंगे। तो जरा बताइए क्या सभी को मेरी आवाज क्लियर आ रही है कि नहीं आ रही है? Everything is fine, everything is okay? चलिए भाई बताइए। चलो थैंक यू हफीजर, थैंक यू बच्चों। तो तैयार करते हैं स्ट्रक्चरल के लिए हम लोग करेंगे एफआईबी, फिर उसके बाद अर्थवार्म के कुछ क्वेश्चंस करेंगे। और ध्यान रखना बच्चों, कई सारे बच्चों का मैसेज आया, कॉल आया कि सर ये जो आपका Structural Organisation में क्या फ्रॉग और अर्थवार्म के क्वेश्चन आएंगे? तो नहीं, फ्रॉग अर्थवार्म नहीं होगा, कॉकरोच का सेक्शन का क्वेश्चन होगा, ठीक है ना। तो आप लोग प्रिपरेशन कर लीजिएगा उसी के अकॉर्डिंग। और ध्यान रखिएगा हर पेपर में बेटा आपका प्रीवियस टॉपिक यानी जो बीटीएस आपका हो चुका होगा, तो कल का जो बीटीएस है वो है आपका BTS 5, इसका मतलब 1 2 3 4, यानी जो 1 से लेके 4 बीटीएस के जो भी टॉपिक्स होंगे वो भी आपका कल BTS 5 में सेक्शन बी वाले पार्ट में दिया रहेगा। तो ध्यान रखना प्रीवियस टॉपिक भी पढ़ के आइएगा। इससे फायदा क्या होगा, आपका प्रीवियस टॉपिक भी तैयार हो जाएगा और आपका पुराना बैकलॉग नहीं रहेगा। नहीं कहते हैं कि सर पुराना भूल जाता है, तो टेस्ट के जरिए तैयारी करते रहिए, biology में निश्चित आपका 360 नंबर आएगा। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने पेश है एनिमल टिश्यू का। Cuboidal epithelium with brush border of microvilli is found in of nephron. चलिए फिल करिए। तो नेफ्रॉन के किस पार्ट में cuboidal epithelium brush border epithelium की तरह दिखता है?
यस, पीसीटी पूरा नाम होता है इसका बेटा प्रॉक्सिमल कन्वोलेटेड ट्यूब्यूल। ठीक है, क्या नाम होता है? Proximal convoluted tubule. तो एब्जॉर्प्शन का सरफेस एरिया बढ़ जाएगा क्योंकि आपको पता है पीसीटी ऑफ नेफ्रॉन्स में मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, compound epithelium consist of two और more cell layers and has, एक लाइन मैं और ऐड कर देता हूं, लिमिटेड रोल इन। बताइए किसमें लिमिटेड रोल होता है? लिमिटेड रोल इन। अब भरिए तो कंपाउंड एपिथेलियम बेटा दो या दो से ज्यादा सेल लेयर की बनी होती है और इसका लिमिटेड रोल किसमें होता है? यस, वेरी गुड, क्या बात है हफीजुर, यू आर राइट बच्चा। सौरभ बढ़िया, सोनम बढ़िया, नाविया वेरी गुड, विद्युत, पल्लवी, सभी ने सही जवाब दिया। Secretion and absorption, secretion and absorption function होता है आपका क्यूबॉइडल एपिथेलियम और कॉलमनार का होता है, ध्यान रखिएगा। इसका जब लिमिटेड रोल है सेक्रीशन एंड एब्जॉर्प्शन में, इसका मेन रोल क्या है? मेन रोल क्या है बेटा? यस, प्रोटेक्शन। और लास्ट क्वेश्चन जरा बताइए, इसका एग्जाम्पल क्या होगा? स्किन होगा, बक्कल कैविटी होगा, फेरिंग्स, फेरिंग्स में सीडो होता है, स्किन, बक्कल कैविटी और साथ ही साथ कौन सी ग्लैंड? तो स्किन में होगा, बक्कल कैविटी यानी माउथ कैविटी में होगा, और साथ ही साथ कौन सी ग्लैंड की डक्ट में? यस, क्या बात है, ये हो जाता है सलाइवरी ग्लैंड, सलाइवरी ग्लैंड की डक्ट में। वैसे अगर क्वेश्चन आए बेटा डक्ट ऑफ ग्लैंड तो आंसर क्या लगाते हैं? क्यूबाइडल। लेकिन अगर skin, buccal cavity and duct of salivary gland हो तो वहां पे क्या लगाते हैं? Compound epithelium. बहुत अच्छा जवाब दिया मिस्टर मील मास्टर ने, बहुत अच्छा बच्चों, वेल डन। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड पेश है आपके सामने, चलिए जवाब दीजिए। एनसीईआरटी के पेज नंबर 101 से आया हुआ है। Squamous epithelium is made up of a single thin layer of flattened cells with, क्या फिल किया जाएगा? नहीं नितिन, मल्टी न्यूक्लिएटेड वर्ड नहीं आएगा, यहां पे आएगा इर्रेगुलर बाउंड्री। क्या आएगा बेटा? Irregular boundary. Cells tile like होते हैं और इनकी बाउंड्री लेकिन इर्रेगुलर होती है, ठीक है। नीचे का मान लीजिए बेसमेंट मेम्ब्रेन होगा तो कोई ऐसे पतला, कोई मोटा, कोई पतला, ऐसे, तो बाउंड्री कैसी होती है? इर्रेगुलर, ठीक है। और स्क्वैमस एपिथेलियम का एग्जाम्पल क्या क्या होगा, कहां कहां पाया जाएगा?
एग्जाम्पल क्या होगा? यस, ब्लड वेसल की जो आपकी लाइनिंग होती है वहां पे, और साथ ही साथ एल्वोलर जो एल्वोलाई होती है उसकी लाइनिंग में पाया जाता है। एक्चुअली ये काम करते हैं डिफ्यूजन की तरह, तो ये बनाते हैं डिफ्यूजन बाउंड्री। क्या बनाते हैं सर आपका? डिफ्यूजन बाउंड्री। चलिए next question, cuboidal epithelium is composed of single layer of cube like cells, और इसका मेन फंक्शन क्या होगा? अभी बता दिया, जल्दी से जवाब दे दीजिए। सेक्रीशन एंड एब्जॉर्प्शन। क्या हो जाएगा बेटा? सेक्रीशन एंड एब्जॉर्प्शन। लेकिन मान लो अगर ऑप्शन ऐसा आ जाए कि एक ऑप्शन सेक्रीशन दिया हो और एक ऑप्शन एब्जॉर्प्शन दिया हो, एक ऑप्शन प्रोडक्शन दिया हो, ध्यान देना जरा, और डी दिया हो ऑल, अब बताइए क्या लगाओगे? यही क्यूबाइडल एपिथेलियम का फंक्शन पूछा मैंने, पहला ऑप्शन दिया सेक्रीशन, दूसरा दिया एब्जॉर्प्शन, तीसरा दिया प्रोडक्शन, चौथा दिया ऑल। जवाब दीजिए मेरे भाई लोग, जवाब दीजिए। नो, ऑल लगा रहे हो, अरे नहीं ऑल नहीं लगेगा, प्रोडक्शन तो देते ही नहीं है, प्रोडक्शन आपका कंपाउंड देता है, ये तो सिंगल लेयर। ऑल वालों सुनो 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 सुनो, ऑल वालों सुनो। अब इसके केस में बेटा हमें किसको प्रेफर करना पड़ेगा? सेक्रीशन को। किसको करना पड़ेगा? सेक्रीशन को। प्रोडक्शन इसका फंक्शन नहीं होता भाई, मेन फंक्शन होता है सेक्रीशन, थोड़ा बहुत फंक्शन होता है एब्जॉर्प्शन, ये बताना चाह रहे थे हम, ठीक है ना। तो भाई प्रोडक्शन आपका फंक्शन किसका होता है? कंपाउंड का होता है। सिंपल एपिथेलियम प्रोडक्शन फंक्शन नहीं होता। In columnar epithelium nuclei are located at, columnar epithelium में न्यूक्लियाई कहां पाए जाते हैं भाई? Yes, nuclei are located at base. Cell tall and pillar like होते हैं, और बेटा इनमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शन हो सकते हैं, तो माइक्रोविलाई भी पाया जा सकता है, और अगर सीलिया पाया जाएगा तो सीलिएटेड, और अगर सेक्रेटरी होगा तो ग्लैंडुलर। चलिए देखते हैं आगे का क्या क्वेश्चन है। These are mainly present in the inner surface of hollow organs like bronchioles and fallopian tube. कौन सा epithelium inner surface of hollow organs जैसे कि ब्रोंकियोल्स एंड फैलोपियन ट्यूब में पाया जाएगा? यस इट इज, बहुत अच्छा जवाब दिया आप लोगों ने भाई, सीलिएटेड एपिथेलियम। कौन पाया जाएगा? सीलिएटेड एपिथेलियम पाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीलिएटेड एपिथेलियम किसका मॉडिफिकेशन होता है? कुबाइडल का कि कॉलमनार का कि दोनों का?
Ciliated epithelium is the modification of cuboidal, columnar और both. Yes it is both. ये मॉडिफिकेशन हो सकता है क्यूबाइडल का भी और किसका हो सकता है बेटा आपका कॉलमनार का भी हो सकता है। और सीलिया है तो ये चीजों को क्या करेंगे, मूव करेंगे, ब्रोंक्यूल्स में म्यूकस को मूव करेंगे और फैलोपियन ट्यूब में ओवम को मूव करेंगे। चलिए नेक्स्ट, सम ऑफ कॉलमनार और cuboidal cells get specialised for secretion. अब बताइए इनको क्या कहेंगे, ऐसे कॉलमनार या क्यूबाइडल जिसका फंक्शन स्पेशलाइज्ड हो जाता है फॉर सेक्रीशन और कॉल्ड, क्या कहलाएगा? Yes it is glandular epithelium. क्या कहलाएगा बच्चा? ग्लैंडुलर एपिथेलियम कहलाएगा। On the basis of mode of pouring, यानी अपने सेक्रीशन को कैसे पोर करेगा एपिथेलियम, जो ग्लैंड होती है दो प्रकार की होती है, जरा बताइए। ऐसा ग्लैंड जो अपने सेक्रीशन को डक्ट के जरिए पोर करता है वो एक्सोक्राइन होगा कि endocrine? Yes it is exocrine. तो अगर एक्सोक्राइन होगा तो बेटा ये किसके जरिए करेगा? डक्ट के जरिए टारगेट पे अपने सेक्रीशन को पोर करेगा। और इसके सेक्रीशन क्या-क्या होंगे, ऑप्शन दे रहे हैं, बताइएगा। Saliva, ear wax, oil, mucus, enzyme, इनमें से कौन-कौन इसके सेक्रीशन होंगे? यस ऑल, सारे कौन होंगे इसके बेटा सेक्रीशन होंगे। चलिए ठीक है, बढ़िया है। इसको डक्ट ग्लैंड भी कहते हैं, और जो हार्मोनल वाले होते हैं उसको बोलते हैं इंडोक्राइन, डक्टलेस ग्लैंड होते हैं, और इनका टारगेट दूर होता है तो ब्लड के जरिए भेज देते हैं। अब एक और बोलते हैं on the basis of number of cell. अगर बताइए यूनिसेलुलर ग्लैंड हो तो नाम क्या होगा? सिंगल सेल ही स्पेशलाइज्ड हो गई सेक्रीशन के लिए तो ग्लैंड को बोलते हैं यूनिसेलुलर, नाम क्या होगा भाई साहब? Yes it is goblet cell. और आपको पता है गॉबलेट सेल म्यूकस सेक्रेट करता है, डाइजेस्टिव सिस्टम में आपने पढ़ा होगा, और ये यूनिसेलुलर ग्लैंड होता है। जरा बताइए किसका मॉडिफिकेशन होगा, क्यूबाइडल का कि कॉलमनार का? जो गॉबलेट सेल्स हैं वो किसका मॉडिफिकेशन है, क्यूबाइडल की कॉलमनार? नहीं भाई, अब ये स्पेसिफाइड होगा, गॉबलेट एक ही सेल है तो या तो क्यूबाइडल होना चाहिए या तो कॉलमनार। तो ध्यान दीजिए कहाँ पाया जाता है, इंटेस्टाइन और स्टमक में, तो वहां पे कौन सी एपिथेलियम होती है, कॉलमनार। तो किसका मॉडिफिकेशन होगी, कॉलमनार का।
ठीक है, नहीं भाई कुबाइडल नहीं होगा, ध्यान दो ना, स्टमक और इंटेस्टाइन वहां पे कौन सा एपिथेलियम होता है? कॉलमनार। तो किसका मॉडिफिकेशन होगा? कॉलमनार का। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अगर नंबर ऑफ ग्लैंड, जैसे वही क्या होता है कि जो एपिथेलियम होता है अंदर की तरफ धस जाती है, तो ढेर सारी सेल धसी तो कैसी ग्लैंड बनी बेटा? मल्टी सेलुलर ग्लैंड। एग्जांपल बताइए मल्टी सेलुलर ग्लैंड का, मल्टी सेलुलर ग्लैंड का एग्जांपल बताइए। Examples of multi cellular gland, yes it is salivary gland, ये मल्टी सेलुलर होती है, थ्री पेयर पाई जाती है ह्यूमन में। जंक्शनल कॉम्प्लेक्सेस में ऐसा कौन सा जंक्शन है जो help to stop substances from leaking across a tissue? तो लीक को रोकने के लिए टाइट बांधना पड़ता है, तो क्या नाम आ जाएगा इसका? Tight junction. नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये जो जंक्शनल कॉम्प्लेक्सेस होते हैं ये सिर्फ एपिथेलियल टिश्यू में पाए जाते हैं कि अदर टिश्यू में भी पाए जा सकते हैं? वेलकम अहमद। अनु बेटा अभी स्ट्रक्चरल है, फिर उसके बाद cell the unit of life और उसके बाद Reproductive Health. कल आपका बायोटॉपिक टेस्ट सीरीज उसी का रैपिड फायर चल रहा है। यस, एपिथेलियल के अलावा अदर टिश्यू में भी पाया जा सकता है। पहला रहा टाइट जंक्शन। चलिए नेक्स्ट बताइए, it perform cementing to keep neighbouring cells together, कौन सा जंक्शन होगा? कौन सा जंक्शन होगा जो नेबरिंग सेल को एक साथ रखता है? यस, अडहेयर, अडहेयर मतलब चिपकाना, तो क्या नाम होगा बेटा इसका? अडहेरिंग जंक्शन। क्या नाम होगा बच्चा? अडहेरिंग जंक्शन, राइट। चलिए, it facilitate the cells communication with each other by connecting the cytoplasm of adjoining cells. ये कौन सा जंक्शन होगा? Yes, it is gap junction. तो जंक्शनल कॉम्प्लेक्सेस में हम लोगों ने तीन प्रकार के पढ़े, tight junction, gap junction and adhering junction. सबके फंक्शन भी आप लोगों ने देख लिया। अब आते हैं next, these are most abundant and widely distributed in the body of complex animal. NCERT page number 102 से क्वेश्चन मैंने उठाया है, जरा बताइए कौन से टिश्यू की बात कर रहे हैं हम लोग? यस, किसकी बात करते हैं बेटा? कनेक्टिव टिश्यू। हमारी बॉडी में सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टिश्यू कौन सा होता है? कनेक्टिव टिश्यू होता है। और कनेक्टिव टिश्यू के तीन मेन प्रकार होते हैं, एक होता है लूज, एक होता है डेंस और एक होता है specialised. In all connective tissue except what the cell secrete fibers of structural protein called collagen और इलास्टिन।
तो बेटा आपको पता है सारे कनेक्टिव टिश्यू में क्या होते हैं, फाइबर्स होते हैं, लेकिन ब्लड को छोड़ के ब्लड में फाइबर्स नहीं होते, वहां पे इनएक्टिव फॉर्म में क्या होता है, फाइब्रिनोजेन प्रोटीन होता है, फाइब्रिनोजोन जो सॉल्युबल होता है, इनएक्टिव फॉर्म में होता है। और जब ब्लड क्लॉटिंग होना होता है तो यही फाइब्रिनोजन किसमें बदल जाता है, फाइब्रिन में, तब फाइबर बनता है क्लॉटिंग करने के लिए, लेकिन ब्लड में कोई फाइबर नहीं पाया जाता। जो फाइब्रस प्रोटीन होती है दो प्रकार के, एक होता है कोलेजन और एक इलास्टिन। कोलेजन का कलर होता है बेटा व्हाइट और ये लचीला नहीं होता, कैसा होता है, इनइलास्टिक होता है। और इलास्टिन कैसा होता है, येलोइश होता है, येलो कलर का होता है, और कैसा होता है, इलास्टिक मतलब लचीला होता है, ठीक है। The cells also secrete modified polysaccharide which accumulate between the cells and fibers and act as matrix. क्या भरा जाएगा, पेज नंबर 103 से आया है। तो बेटा कनेक्टिव टिश्यू सेल सेक्रेट करते हैं मॉडिफाइड पॉलीसेकेराइड जो मैट्रिक्स की तरह बिहेव करता है, इसको क्या कहा जाएगा? Yes, ground substances, very good. चलिए ठीक है, बढ़िया जवाब दिया आप लोगों ने। कभी-कभी याद कर लीजिएगा, ये जो ग्राउंड सब्सटेंस में पॉलीसेकेराइड मॉडिफिकेशन फॉर्म में पाए जाते हैं, मॉडिफाइड होते हैं। It has cells and fibers loosely arrange in a semi fluid ground substance, it include. तो बेटा ये कौन सा कनेक्टिव टिश्यू है? कनेक्टिव टिश्यू दो तीन प्रकार के हो गए आपके, loose connective tissue, dense connective tissue and आपका हो गया स्पेशलाइज्ड। तो ये कौन सा हो जाएगा आपका? Loose connective tissue. अब इट इंक्लूड बताइए क्या क्या आएगा, लूज कनेक्टिव टिश्यू में क्या क्या पाया जाएगा? लूज कनेक्टिव टिश्यू में क्या क्या पाया जाएगा भाई? यस, एक होगा बेटा आपका लूज एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू और होगा एडिपोज कनेक्टिव टिश्यू। तो दो प्रकार के हो गए, एरियोलर एंड एडिपोज। अब बताइए कौन है इनमें से जो present beneath the skin, skin के नीचे पाया जाता है। It serves as support framework for epithelium.
तो ये हो जाएगा बेटा आपका एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू। तो बेटा जो लूज एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू उसका डेफिनेशन ये होगा, स्किन के नीचे पाया जाएगा, लूजली अरेंज होगा और एपिथेलियम को सपोर्ट करेगा। Located mainly beneath the skin, ये भी स्किन के नीचे पाया जा रहा है, लेकिन इसमें जो एक्सेस न्यूट्रिएंट होते हैं वो फैट में कन्वर्ट होके यहाँ पे स्टोर किए जाते हैं। तो यानी इसमें fat storing body, fat globule पाया जाएगा। तो जाहिर सी बात है कौन सा हो जाएगा, एडिपोज। तो भाई साहब देखिएगा, लूज कनेक्टिव टिश्यू दोनों स्किन के नीचे पाए जाते हैं, लेकिन एरियोलर में थोड़ा सा ढीला होगा, उसमें न्यूट्रिएंट एक्सेस क्या होगा, स्टोर नहीं होगा। लेकिन एडिपोज में ये वर्ड जरूर आएगा, तो ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, दोनों स्किन के नीचे हैं। चलिए एनसीईआरटी पेज नंबर 103 से नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कनेक्टिव टिश्यू जो शो करता है regular pattern of fibres and collagen fibres are present in rows between many parallel bundle of fibres. तो ये हो जाएगा डेंस कनेक्टिव टिश्यू में भी अगर देखा जाएगा बेटा तो पैरेलल रेगुलर अरेंजमेंट हो तो क्या बोलते हैं इसको, डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू। क्या बोलते हैं, डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू। तो आपका एक कनेक्टिव टिश्यू होता है डेंस कनेक्टिव टिश्यू, अगर इसमें कैसे ओरिएंटेशन कैसा हो, पैरेलल हो, तो क्या बोलेंगे बेटा, डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू। मजबूत हो जाएगा। एग्जाम्पल क्या क्या होंगे भाई साहब, एग्जाम्पल क्या क्या होगा, एग्जाम्पल बताइए डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू के। Yes, tendon and ligaments, tendons होंगे, और कौन कौन होगा बेटा आपका, लिगामेंट होगा। इनमें से कौन आपका विसरल मसल को बोन से जोड़ता है? कौन बेटा होता है जो विसरल मसल को बोन से जोड़ता है? Tendon, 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 tendon.
गलत जवाब दिया आप लोगों ने भाई साहब, याद रखिएगा, यही थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। आपको ये बात याद होना चाहिए कि वह मसल जो स्केलेटल मसल से जुड़ती है, यानी बोन से जुड़ती है, वो मसल आपकी कैसी होती है? विसरल नहीं होती है, स्केलेटल होती है, वॉलंटरी होती है, स्ट्राइप्ड होती है। ये रहा आपका टेंडन। तो याद रखिएगा ये किसको जोड़ती है? स्केलेटल मसल, ठीक है। हाँ, तो विसरल नहीं होगा, देखना विसरल होता है इंटरनल ऑर्गन में पाया जाता है, बोन से नहीं जुड़ता। और बेटा लिगामेंट सेम सेम को जोड़ता है, यानी बोन टू बोन या मसल टू मसल भी जोड़ सकता है, लेकिन आपकी एनसीईआरटी क्या दिखाती है? बोन टू बोन, ठीक है ना। तो ध्यान रखना ये स्केलेटल मसल होता है जो आपके बोन से जुड़ता है, विसरल नहीं होता भाई। It has irregular pattern of fibroblast and fibres, जिसमें से मोस्टली कोलेजन फाइबर होते हैं। This is tissue present in skin. किसके बारे में बात कर रहे हैं हमें? यस, ये हो जाएगा आपका डेंस इरेगुलर कनेक्टिव टिश्यू। तो यानी हम लोग लाइन से सीक्वेंशियल चल रहे हैं, अगर आपके दिमाग में आ रहा है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, टॉपिक तैयार है आपका। The intercellular material is solid and pliable and it resist compression, present in tip of nose and outer ear. किसके बारे में बात कर रहे हैं? नहीं भाई, बोन नहीं होगा। यस, कार्टिलेज के बारे में बात कर रहे हैं। यानी कार्टिलेज बेटा आपका थोड़ा सा दबता है तो कंप्रेशन को रजिस्ट करता है, और tip of nose and outer ear में पाया जाता है, और इसका जो मटेरियल सॉलिड के साथ साथ प्लायबल होता है, यानी इसको आप चबा सकते हो, बोन की तरह बहुत ज्यादा हार्ड नहीं होता। कार्टिलेज में प्रोटीन कौन सा पाया जाता है? कौन सा प्रोटीन पाया जाता है कार्टिलेज में? जल्दी बताइए, आगे बढ़ते हैं। यस, कॉन्ड्रिन प्रोटीन पाया जाता है, और इसके सेल को बोलते हैं कॉन्ड्रोसाइट या chondroblast. It have a hard and non pliable. यह देखना, नॉन प्लायबल वर्ड को जरूर देखिएगा। Ground substances rich in calcium salt and collagen fibre. तो कैल्शियम फॉस्फेट पाया जाएगा, ये होगा बोन। तो बोन की बात करते हैं तो कार्टिलेज की तुलना में ज्यादा हार्ड हो जाता है। अब बोन में आपका जो सेल होता है उसको बोलते हैं ऑस्टियोसाइट या ऑस्टियोब्लास्ट। इमेच्योर होगा तो ब्लास्ट, और मैच्योर हो जाएगा तो क्या बोलेंगे बेटा? ऑस्टियोसाइट्स। यहां पे प्रोटीन कौन सा पाया जाता है?
यस, ओसिन प्रोटीन पाया जाता है। और यहाँ के जो सेल्स होते हैं वो ऐसे कॉर्ड में अरेंज होते हैं, फ्लूइड फील्ड साइनसेस के पास, उस स्पेस को क्या बोलते हैं? यस, लेकुनी। क्या कहते हैं बेटा? लेकुनी। लो आ गया ये भी। The bone cells osteocyte are present in the space, क्या कहलाएगा? लेकुनी। 104 से है, each muscle is made up of muscle fibres and these fibres are composed of numerous fine. कहते हैं हर मसल सेल मसल फाइबर की बनी होती है और हर मसल फाइबर के अंदर न्यूमरस फाइन क्या पाए जाते हैं? ढेर सारे छोटे छोटे क्या पाए जाते हैं? यस, फाइन फाइब्रिल्स, जिसका नाम होता है, मसल के लिए मायो वर्ड आता है तो क्या नाम रख देंगे बेटा इसको? मायोफाइब्रिल्स। ठीक है, क्या रख देंगे? मायोफाइब्रिल्स। क्या आप मायोफाइब्रिल्स का एग्जांपल बता सकते हो? मायोफाइब्रिल्स का एग्जांपल बता सकते हो? यस सुमन, बहुत अच्छा बताया। ये जो बेटा आपके एक्टिन और मायोसिन होते हैं, यही आपके मायोफाइब्रिल होते हैं, जिसको हम लोग पढ़ते हैं स्केलेटल सिस्टम में अरेंजमेंट वगैरह। Actin thin, myosin thick. In which muscle type striation are present, muscle fibres are bundled together in a parallel fashion. तो मसल फाइबर पैरेलली अरेंज होते हैं और इसमें स्ट्रिएशन पाया जाएगा, तो इसका नाम होता है बेटा स्केलेटल मसल। देखिए स्केलेटल मसल नाम रखा गया पोजीशन के बेसिस पे, क्योंकि स्केलेटल टिश्यू से जुड़ता है। स्ट्रिएटेड रखा जाता है अपीयरेंस के बेसिस पे, स्ट्रिएटेड या स्ट्राइप्ड, ये अपीयरेंस के बेसिस पे है। और फंक्शन के बेसिस पे क्या नाम रखते हैं इसका? फंक्शन के बेसिस पे क्या नाम रखते हैं? यस, बहुत अच्छा बताया आ-, आनिशी कटियार ने, वॉलंटरी। क्या होगा बेटा? Voluntary muscle. तो हो सकता है क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि पोजीशन या अपीयरेंस या फंक्शन। पैरेलल फैशन में होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं, अनब्रांच्ड होते हैं, ब्रांचिंग नहीं होती है। फिगर देखिएगा तो ऐसे ऐसे लगे होंगे, अनब्रांच्ड होते हैं आपके, ब्रांचिंग नहीं होती। बताइए यूनी न्यूक्लिएट होंगे कि मल्टी न्यूक्लिएट? यूनी न्यूक्लिएट की मल्टी न्यूक्लिएट?
यूनिन्यूक्लिएट की मल्टी न्यूक्लिएट? यस, मल्टी न्यूक्लिएट। तो भाई एक बार फिर से बोल देते हैं, सिलेंड्रिकल होंगे, अनब्रांच्ड होंगे, पैरेलल फैशन में लगे होंगे, मल्टी न्यूक्लिएट होंगे। पोजीशन के बेसिस पे स्केलेटल मसल, अपीयरेंस के बेसिस पे स्ट्राइटेड या स्ट्राइप्ड, और फंक्शन के बेसिस पे voluntary. Involuntary and fusiform fibres tapered at both end, no striation, they are seen in the wall of internal organ. इसको बोलते हैं स्मूथ मसल। तो बेटा स्मूथ या अनस्ट्राइप्ड या बोलते हैं बेटा अनस्ट्रिएटेड, ये होता है अपीयरेंस। फंक्शन के बेसिस पे होता है इनवॉलंटरी, ठीक है। और इंटरनल ऑर्गन, ऑर्गन में पाया जाता है तो पोजीशन के बेसिस पे इसका नाम होता है विसरल मसल। क्या नाम होता है बेटा? विसरल मसल। क्योंकि इंटरनल ऑर्गन को हम लोग क्या बोलते हैं? विसरा। क्या बोलते हैं? विसरा। अब बेटा अगर बात करते हैं इसका सेल देखोगे तो अकेले पाया जाएगा, और बीच में सेल क्या होता है? ब्रॉडर होता है और किनारे पे टैपर्ड होता है। ऐसा स्ट्रक्चर जो बीच में मोटा किनारे पे पतला, उसको बोलते हैं स्पिंडल शेप्ड या फ्यूजीफॉर्म। स्पिंडल शेप्ड या बोलते हैं बेटा फ्यूजीफॉर्म। ये बेटा अकेले अकेले पाए जाते हैं और ये होते हैं यूनिन्यूक्लिएट। तो अकेले पाए जाएँगे और कैसे होते हैं? यूनिन्यूक्लिएटेड। तो नाम मैंने बता दिया, पोजीशन वगैरह सब कुछ। एग्जाम्पल बता सकते हो? एग्जाम्पल बता सकते हो क्या? एग्जाम्पल भाई? Yes, wall of blood vessels, stomach, intestine, इन सब में क्या पाया जाएगा बेटा आपका? इंटरनल ऑर्गन जो भी होगा वहाँ पे क्या पाया जाएगा? विसरल, इनवॉलंटरी या smooth muscle. Involuntary muscle seen only in the heart. Cell junction fuse the plasma membrane of cells and make them stick together. ये किस मसल के बारे में बात कर रहे हैं भाई? यस, इट इज कार्डियक। तो यार देखो, इनवॉलंटरी तो इसमें भी लिखा था आपका, स्मूथ में भी, लेकिन देखिए ये लिखा है ना सीन ओनली इन हार्ट, तो हार्ट इसलिए इसको बोलेंगे कार्डियक मसल। फंक्शनली फंक्शनली बेटा ये कैसे होते हैं? इनवॉलंटरी यानी स्मूथ मसल से जुड़ते हैं। और अगर स्ट्रक्चरली देखें तो ये बेटा कैसे होते हैं? स्केलेटल मसल जैसे मतलब स्ट्राइप्ड होते हैं। यानी कि देखने में कैसा होता है? स्केलेटल मसल जैसा, और काम करने में कैसा होता है बेटा आपका? विसरल मसल जैसा। इनके बीच में जो सेल जंक्शन पाए जाते हैं, या दूसरा नाम होता है कम्युनिकेशन जंक्शन, बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, उसका नाम बताइए। नहीं भाई साहब नितिन, स्केलेटल मसल मल्टीन्यूक्लिएट होती है। यस, इंटरकैलेटेड डिस्क। और कार्डियक मसल कैसी होती है? Uninucleate. Neurons are protected and supported by, neurons या नर्व फाइबर या नर्व सेल भी बोलते हैं। Yes, it is neuroglial cell या न्यूरोग्लिया। तो न्यूरॉन्स, नर्व सेल, ध्यान रखना, न्यूरॉन्स, नर्व सेल्स या क्या बोलते हैं बेटा नर्व फाइबर, ये तीनों बातें एक ही हैं, ठीक है ना। क्या नर्व भी इनसे मिलता है कि अलग है? क्या नर्व भी यही है कि अलग है भाई? इट इज अलग होता है बेटा। ये, ये कहते हैं ग्रुप ऑफ न्यूरॉन है, ग्रुप ऑफ न्यूरॉन है, ठीक है। तो कई सारे न्यूरॉन मिलके क्या बनाते हैं? नर्व बनाते हैं। Neuroglia make up more than the volume of neural tissue in our body, बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन है। सपोर्ट करता और प्रोटेक्ट करता है न्यूरॉन्स को। और बताइए न्यूरल टिश्यू का कितना वॉल्यूम बनाता है? मोर देन हाफ, या कह सकते हो 50% से ज्यादा, मोर देन हाफ या मोर देन 50%। When a neuron is stimulated, जब किसी न्यूरॉन को स्टिमुलेट किया जाता है, and is generated and travel along its plasma membrane, क्या जनरेट होता है? 105 पेज से है एनसीईआरटी के।
यस, इंपल्स भी हो सकता है वर्ड, एक्शन पोटेंशियल भी हो सकता है, लेकिन शुरुआत में जो एनसीईआरटी में लिखी है और जो रियलिटी में जनरेट होता है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रिकल डिस्टर्बेंसेस। तो पहले इलेक्ट्रिकल डिस्टर्बेंसेस होता है, चार्ज क्या होते हैं, बदलते हैं, और जिसके कारण आपका एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है, और उस एक्शन पोटेंशियल के कारण आपका इंपल्स एक जगह से दूसरे जगह ट्रेवल करती है। ठीक है भाई, <laughs> समझा? एनसीईआरटी ये लिखती है, ऐसे नहीं लिखी होगी, कुछ सोच समझ के लिखी होगी। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा देखते हैं। हमें लगता है कि आपको ट्रू फॉल्स भी करवा देना चाहिए, क्योंकि भरने में तो भर ले जाते हो कुछ ना कुछ, लेकिन जब ट्रू फॉल्स आता है तो थोड़ा सा दिमाग चकराता है। चलिए पहला क्वेश्चन है, a group of different cells along with intercellular space that perform a specific function called tissue. True की फॉल्स? देखो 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 देखो, ट्रू और फॉल्स वाले दोनों आ रहे हैं। तो भाई साहब आधी परसेंट जनता बोल रही है कि ट्रू, आधा फॉल्स, तो हम तो फॉल्स वालों के साथ जाएँगे। क्यों जाएँगे जरा बताइए? हम तो फॉल्स वालों के साथ चले गए। अब फॉल्स वाले बताएँ कि फॉल्स क्यों है। देखो गड़बड़ाता है इसमें भाई साहब। यस भाई, सिमिलर सेल मिलके बनाते हैं, अलग-अलग सेल नहीं मिलते हैं। तो group of similar kind of cell, फिर तो बोलो similar kind of cell along with intercellular space tissue बनाता है। तो बताइए टिश्यू के डेफिनेशन में हम लोग निपट गए, कैसे काम चलेगा बहादुर योद्धाओं? इसी बात पे लाइक मारो। चलो next question, the cells of epithelial tissue are compactly packed with little intracellular matrix. True, false, true, false, true, false, true, false, true, false. क्या चल रहा है भाई साहब, क्या चल रहा है? क्या करूँ मैं, परेशान हो गया हूँ मैं, किसको मानूं? चलो मैं फॉल्स वालों के साथ चला जाता हूँ। अब फॉल्स वाले बताइए गलत क्या है इसमें?
यस बेटा, इंट्रासेलुलर मैट्रिक्स मतलब साइटोप्लाज्म, लेकिन आपको बेटा जब ढेर सारे सेल आते हैं तो उनके बीच में क्या होता है? इंटरसेलुलर मैट्रिक्स। तो इंट्रा नहीं होगा, क्या होगा बेटा? इंटरसेलुलर मैट्रिक्स होगा। तो यही, अब इस ट्रू फॉल्स को ये समझिए, स्टेटमेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन, जैसे A B C D E करके दे देगा और पूछेगा कितने स्टेटमेंट ट्रू हैं, एक दो तीन चार। यही क्वेश्चन आपका सबसे ज्यादा गलत होता है, यही रीजन है। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, थोड़ा ध्यान से दीजिएगा जवाब, सोच समझ के तैयार, आपकी सबका आंसर सही आना चाहिए। The epithelium of proximal convoluted tubule of nephron in the kidney has microvilli. Yes, A true है, सभी लोगों ने जवाब दिया सही है कि पीसीटी में क्या पाया जाता है नेफ्रॉन के बेटा? माइक्रोविलाई, और जिसमें होते हैं ब्रश बॉर्डर एपिथेलियल। चलिए next question, unicellular glandular epithelium consisting of cluster of cells a salivary gland, true और फॉल्स? चलिए बढ़िया रहा कि भैया एक दो गलतियों के बाद आप लोग लाइन पे आ गए और गलती नहीं कर रहे हैं। इट इज फॉल्स, क्योंकि भाई साहब ये कैसा होता है? मल्टी सेलुलर होता है, ये तो आज ही बताए थे। ये थोड़ा सा आसान हो गया, ये आसान हो गया, समझ रहे हैं। चलिए next 33, bones have a hard and pliable ground substance rich in calcium salt and collagen fibre. True की फॉल्स? तो ये आज ही हम लोग किए थे, 100% फॉल्स है, सही बताया आप लोगों ने, क्योंकि बेटा कैसा होता है? नॉन प्लाइबल होता है। कैसा होता है? नॉन प्लाइबल होता है। क्या बात है, क्या बात है, बहुत ही उम्दा जवाब दिया आप लोगों ने, वेरी डन। चलिए 34 बताइए, in a typical muscle such as the biceps skeletal muscle, fibers are bundled together in a parallel fashion.
तो बिल्कुल सही है, क्योंकि भैया स्केलेटल मसल में पैरेलली लगे होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं, अनब्रांच्ड होते हैं, मल्टी न्यूक्लिएट होते हैं, स्ट्राइप्ड होते हैं, वॉलंटरी इन फंक्शन होते हैं। चलिए next, communication junction at some fusion points allow the cell to expand as a unit, 105 NCERT। तो इसमें कुछ लोगों ने तो फॉल्स दिया लेकिन दूसरों का देख के दिया, और कुछ लोगों ने ट्रू दिया और वो ट्रू पे डटे रहे। तो हम उम्मीद करते हैं कि जो ट्रू पे डटे रहे हैं वो डटे हैं, यानी दूसरों के लालच में नहीं जा रहे हैं। चलो बढ़िया है। भाई साहब ये फॉल्स है, क्योंकि भैया कम्युनिकेशन जंक्शन से सेल जो होंगी वो एक साथ क्या करेंगी, कॉन्ट्रैक्ट करेंगी एक यूनिट की तरह, एक्सपेंशन नहीं होगा, क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट एज अ यूनिट। और कम्युनिकेशन जंक्शन का नाम होता है आपका इंटरकैलेटेड डिस्क, ठीक है। चलिए, smooth muscles are involuntary, fusiform and striated, true और फॉल्स? चलिए भाई ट्रू फॉल्स हम हमको लग रहा है एक दिन पूरा ट्रू फॉल्स का ही सेशन ही हो जाए। तो भाई ये तो फॉल्स होगा, पकड़ लिए तुम लोग, क्योंकि भाई स्मूथ है तो कैसा होना चाहिए, अनस्ट्राइप्ड या अनस्ट्रिएटेड या नॉन स्ट्रिएटेड। तो, तो पकड़ लिए आप लोग, समझ गए हम। The cell junctions called tight adhering and gap junction are found in epithelial tissue. तो बिल्कुल सही है, epithelial tissue and other tissue में भी पाया जाता है, ओनली नहीं लगा है, तो बिल्कुल सही बात है कि भाई एपिथेलियल टिश्यू में पाया ही जाएगा, ओनली लगा होता तो गलत हो जाता। चलिए next question, the ciliated columnar epithelium cells in humans are known to occur in Eustachian tube and stomach lining, true की फॉल्स?
ये हमने पीवाईक्यू का, अ, ट्रू फॉल्स बनाया है, हो सकता है आप ना पकड़ पा रहे हो तो बताना। <coughs> तो बेटा सिलिएटेड कॉलमनार आपका यूस्टेकियन ट्यूब में तो पाया जाता है प्रेजेंट, लेकिन आप सभी को पता है कि स्टमक में नहीं होता है, यहां पे एब्सेंट होता है, इसलिए बेटा आपका क्या हो जाएगा, फॉल्स। और वैसे भी अगर आप एनसीईआरटी का दिमाग लगा लेते तो एनसीईआरटी में एग्जांपल क्या दिया था, hollow organ like bronchioles and fallopian tube, तब भी सोचते तो आंसर गलत निकल के आ जाता। लेकिन ध्यान रखना यूस्टेकियन ट्यूब में पाया जाता है। यूस्टेकियन ट्यूब बेटा आपका मिडिल ईयर को फेरिंग्स से जोड़ता है। चलिए next, goblet cells of alimentary canal are modified from columnar epithelial cells. ये तो आज ही कराए थे भाई। तो कॉलमनार एपिथेलियल सेल का क्या होता है, मॉडिफिकेशन होता है गॉबलेट सेल, कॉलमनार एपिथेलियम का ग्लैंडुलर होता है। Cell lining the blood vessels belong to the category of smooth muscle tissue. Yes true, क्योंकि ब्लड वेसल्स की वाल में और एलिमेंट्री कैनाल की वाल्स में जो पाए जाते हैं वो क्या होते हैं आपके बेटा, वो होते हैं आपके स्मूथ मसल या इनवॉलंटरी। जैसा कि मैंने आज आपको बताया बेटा कि आपका अर्थवर्म फ्रॉग का नहीं रहेगा, कॉकरोच का रहेगा। तो चलिए कॉकरोच के बारे में कुछ रिस्पेक्ट किया जाए। कॉकरोच में बताइए ये बात किसके लिए लिखी गई है? It is the flexible extension of prothorax. It is the flexible extension of prothorax क्या कहलाएगा? क्या बात है भाई, क्या बात है, बहुत ही उम्दा जवाब दिया आप लोगों ने। पहला आप लोगों ने सही दिया, flexible extension of prothorax is called neck, बहुत ही जवाब दिया। अच्छा अब बताइए कॉकरोच की बॉडी तीन पार्ट में डिवाइडेड होती है, हेड, उसके बाद नेक थोड़ा सा आ गया, थोरैक्स एंड एब्डोमेन। थोरैक्स में प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स एंड मेटाथोरैक्स होता है। बताइए किस थोरैसिक सेगमेंट में लेग्स नहीं पाए जाते हैं? किस थोरैसिक सेगमेंट में लेग्स नहीं पाए जाते हैं?
किस थोरेसिक सेगमेंट में लेग्स एब्सेंट होते हैं? अच्छा सब में अरे देखो आ गया जवाब, हमको मालूम, देखो फर्स्ट प्रो, देखो श्रेया ने भी दे दिया प्रो, यही है, यही तुम्हारे दिमाग के साथ खेला जाता है। हाँ, कौनो फिरकी ले रहा है, समझे रहो। तो बेटा ये असल विंग्स के लिए होता है। थोरैक्स के तीनों सेगमेंट में प्रो, मीजो और मेटा में लेग्स पाए जाते हैं पेयर में, तो थ्री पेयर ऑफ लेग्स होते हैं। लेकिन विंग्स दो पेयर होते हैं, इसलिए प्रोथोरैक्स में विंग्स नहीं पाए जाते हैं, मीजो और मेटा में पाए जाते हैं। मीजोथोरैक्स में फोर विंग होता है और मेटाथोरैक्स में हैंड विंग होता है। बताइए फोर विंग और हैंड विंग में कौन काम करता है फ्लाइट के लिए? हाँ समझ गए, इसीलिए हमने पूछा ही था। फोर विंग और हैंड विंग में कौन फ्लाइट करता है? यस, हैंड विंग होता है, मेम्ब्रेनस होता है। फ्रॉग का जो हेड होता है बेटा कितने सेगमेंट के फ्यूजन से बनता है? फ्रॉग का हेड राइट एंगल पाया जाता है बॉडी के और कितने सेगमेंट के फ्यूजन से बनता है? यस, सिक्स सेगमेंट। फ्रॉग के हेड में जो माउथ पार्ट होता है उसमें मैक्सिला होता है, मैंडिबल होता है, लैब्रम होता है, लेबियम होता है और हाइपोफैरिंक्स होता है। इसमें टंग की तरह कौन काम करता है? तो हमने सारा बोल दिया, आपको अब जवाब देना है। अच्छा फ्रॉग पूछ लिया, सॉरी, कॉकरोच का। हाँ तो ये हो जाएगा बेटा हाइपोफैरिंक्स। क्या हो जाएगा? हाइपोफैरिंक्स। तो याद रखिएगा हाइपोफैरिंक्स टंग की तरह काम करता है, लैब्रम अपर लिप होता है, लैबियम होता है लोअर लिप, मैक्सिला और मैंडिबल, मैंडिबल में आपके ग्राइंडिंग एंड इंसाइजन रीजन पाए जाते हैं। फ्रॉग के हेड में बेटा एंटीनी भी पाए जाते हैं, सेंसरी नेचर के होते हैं, और आई पाए जाते हैं, आई होते हैं कंपाउंड। जरा बताइए कंपाउंड आई में क्या ज्यादा होता है और क्या कम होता है? रेजोल्यूशन और सेंसिटिविटी में कौन ज्यादा कौन कम? रेजोल्यूशन और सेंसिटिविटी में कौन ज्यादा कौन कम? Yes, more sensitivity and less resolution. क्या बात है भाई, बहुत अच्छा जवाब दिया। दो हज़ार छोटे छोटे सेगमेंट होते हैं, हेक्सागोनल होते हैं, उसका नाम होता है ओमेटेडिया। अब आते हैं हम लोग कॉकरोच के एब्डोमेन में। तो फीमेल कॉकरोच के एब्डोमेन में सेवेंथ एट्थ नाइन्थ मिलके क्या बनाती हैं और कौन सा होगा, टर्गा की स्टर्ना?
सेवेंथ एट नाइन्थ मिलके क्या बनाती है और कौन सा पार्ट है, टर्गा की sterna? Yes, female genital pouch बनाती है, बहुत अच्छा जवाब दिया। ये स्टर्ना की बात कर रहे हैं कि टर्गा की बात कर रहे हैं? Yes, seventh eight ninth sterna ये मिलके बनाती है बेटा फीमेल जेनाइटल पाउच, और सेवेंथ वाला हो जाता है बोट शेप्ड, और इसमें पाए जाते हैं female gonopore, spermathecal pore and collateral gland. Male में नाइन्थ टेंथ टर्गा बोल देते हैं, याद कर लेना, और टेंथ स्टर्ना होता है। ठीक है, ये बनाता मेल जेनाइटल पाउच। डार्सल वाला टर्गा होता है उसमें पाया जाता है एनस, और वेंट्रल में पाए जाते हैं मेल जेनाइटल पोर और गोनेपोफाइसिस। स्क्लेराइट आपस में जुड़े रहते हैं किसके जरिए? स्क्लेराइट आपस में जुड़े रहते हैं किसके जरिए? यस, आर्टिकुलर मेम्ब्रेन, जिसका नाम क्या होता है बेटा? Arthrodial membrane. स्क्लेराइट डार्सल होगा तो टर्गाइट बोलते हैं, वेंट्रल होगा तो स्टर्नाइट बोलते हैं, लेटरल होगा तो प्लूराइट बोलते हैं। D T V S L P, dorsal tergite, ventral sternite, lateral pleurite. ठीक है, अब जरा बताइए फ्रॉग में जो एलिमेंट्री कैनाल होता है उसमें कौन सा ऐसा पार्ट होता है जहां पे six highly rows of chitinous teeth पाए जाते हैं? Six highly rows of chitinous teeth cockroach में कहां पाया जाएगा? हाँ यार, बार बार फ्रॉग क्यों आ रहा है? दरअसल आज हमें कई बच्चों को बताना पड़ा ना, फ्रॉग नहीं आ रहा है, फ्रॉग नहीं आ रहा है, फ्रॉग नहीं आ रहा है, दिमाग में फ्रॉग ही चल रहा है हमारे आज। सॉरी, क्या होता है बेटा? गिजर्ड या प्रोवेंट्रिकुलस। हाँ, लोगों को आज बताते बताते फ्रॉग ही दिमाग में आ गया। फ्रॉग हम पूछ रहे पड़े हैं, फ्रॉग नहीं आ रहा है। प्रोवेंट्रिकुलस या बेटा क्या कहते हैं? गिजर्ड, और ये इसमें पाए जाते हैं six highly rows of chitinous teeth. Clear? बढ़िया जवाब दिया आप लोगों ने। अगर माउथ, फिर उसके बाद pharynx, oesophagus, crop, gizzard, midgut, उसके बाद हाइंडगट में इलियम, कोलोन एंड रेक्टम। ठीक है, अब जरा बताइए मिडगट और हाइंडगट में कौन ब्रॉडर होता है? मिडगट और हाइंडगट में कौन ब्रॉडर होता है? मिडगट और हाइंडगट में ब्रॉडर कौन होता है? यस, नहीं नहीं नहीं, हाइंडगट ब्रॉडर होता है मिडगट से। हाइंडगट भाई साहब, हाइंडगट ब्रॉडर होता है। और फोरगट और मिडगट के जंक्शन पे पाया जाता है क्या? फोरगट और मिडगट के जंक्शन में क्या पाया जाता है?
फोर गट और मिड गट के जंक्शन पे यस हिपैटिक सीका, या दूसरा नाम होता है बेटा गैस्ट्रिक सीका। हिपैटिक सीका दूसरा नाम होता है गैस्ट्रिक सीका। छह से आठ ब्लाइंड ट्यूब्यूल होते हैं, छह से आठ नंबर भी याद रखिएगा। और mid gut and hind gut के जंक्शन पे क्या पाए जाते हैं? यस, माल्फीजियन ट्यूब्यूल। क्या पाए जाते हैं? नंबर होता है hundred to one fifty. Excretory function होता है, नंबर होता है हंड्रेड टू वन फिफ्टी। फ्रॉग में कहा किसके बारे में लिखा है? Thirteen chambered but one in number. Sorry frog ही आ रहा है, क्या हो गया है मुझे आज। कॉकरोच में किसके बारे में लिखा है? Thirteen chambered and one in number. Yes it is for heart. क्या हो गया बेटा? हार्ट के बारे में लिखा गया। हार्ट के लिए जो मसल होती है उसका नाम बताइए। मसल होती है उसका नाम क्या होगा भाई? क्या करें यार, मजबूरी हो गई। लग रहा है आज हमारा पेटेंट डायलॉग हो गया है frog. Yes it is alary muscle. कौन सी मसल होती है बेटा? एलरी मसल होती हैं। और ध्यान रखिए पेयर्ड में होती है, ट्वेल्व पेयर पाई जा सकती है, दोनों तरफ होती हैं, ट्वेल्व पेयर नंबर होता है इसका। जबकि फ्रॉग में जो हार्ट होता है वो थर्टीन चेम्बर्ड होता है, लेकिन सिंगल हार्ट होता है। जरा बताइए, टेस्टिस, फैलिक ग्लैंड और सेमाइनल वेसिकल्स, इनमें से कौन पेयर्ड स्ट्रक्चर है? टेस्टिस, फैलिक ग्लैंड ये मेल के पार्ट है, and seminal vesicles, vas deferens, seminal vesicle, vas deferens, इनमें से कौन पेयर्ड स्ट्रक्चर है? वास डिफरेंस और टेस्टिस भी तो पेयर्ड होगा भाई साहब, टेस्टिस भी होगा। और फैलिक ग्लैंड कैसा होगा? सिंगल या अनपेयर्ड होगा। कोलेटरल ग्लैंड, ये ग्लैंड मेल में पाई जाती है कि फीमेल में पाई जाती है?
यस, फीमेल में पाई जाती है। कॉकरोच का जो फीमेल कॉकरोच का जो ओवरी होता है वो कॉम्प्लेक्स होता है, बताइए कितने छोटे छोटे ओवेरियोल से बना होता है, कितने ओवेरियोल मिलके कॉकरोच का हर एक ओवरी बनाते हैं। ओवेरियोल की बात कर रहे हैं भाई, क्या कर रहे हो? एट ओवेरियोल्स, कितने बेटा? एट ओवेरियोल्स, कितने बेटा? एट ओवेरियोल्स होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बताइए कॉकरोच में मेल और फीमेल में अगर डिस्टिंग्विशन करना है तो हम लोग किसको देखेंगे, एनल स्टाइल या कॉडल स्टाइल? किसको देखेंगे, एनल स्टाइल की कॉडल स्टाइल? खाली लोग स्टाइल है बोल रहे हैं। हाँ भाई दोनों, दोनों एक ही नाम है। एनल कॉडा मतलब उधर टेल यानी पीछे पाया जाएगा, दोनों एक नाम है। किसमें पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? हाँ मेल स्टाइल में रहता है ललित, वेरी गुड, तो मेल हो गया। और एनल सर्काई मेल और फीमेल दोनों में पाया जाता है। तो ये रही बेटा मोटी मोटी बातें कॉकरोच की। और अर्थवर्म और फ्रॉग आपके सिलेबस में नहीं है, अब आपके और भी चैप्टर करने हैं, तो अब आपके सामने आ रहे हैं Shailendra sir, cell the unit of life chapter का, उसके बाद आपका avinash sir करा देंगे आपका Reproductive Health। तो बच्चों हम लोग डिस्कस कर रहे थे, हाँ मोटी मोटी बातें हम लोग डिस्कस कर रहे थे क्या, Structural Organisation in Animals। Thank you so much, कल अच्छे से टेस्ट दीजिएगा और फोड़ के आइएगा धुआंधार। Welcome sir.
Thank you sir.
तो shailendra sir का जोरदार से स्वागत करिए।
Thank you sir, thank you,
हाँ यार, फ्रॉग नहीं, फ्रॉग नहीं।
thank you all of you, thank you so much sir.
Thank you sir.
Good evening, good evening Ananya, good evening Hafizur, good evening Pradeep Yadav, good evening, very good evening Nitin Rajput, very good evening Priyanka Kashyap, very good evening Lovely, good evening Mohammad Parvez, good evening Manish Sharma, good evening Sahil नमस्कार Suman Kumari, good evening Nikita Singh, good evening Vidyut.
Mohammad Parvez very good evening. Harsh Narayan Singh Shukla very good evening. Vikas Mohan very good evening. Ayesha good evening. तो हम लोग रिवाइज करेंगे cell the unit of life. कल आप लोगों का बायोटॉपिक का टेस्ट है, Structural Organisation, Cell the Unit of Life और Reproductive Health will be the topics for the test. और Structural Organisation Manish sir ने करवा दिया है, उसके बाद हम लोग Cell the Unit of Life और Reproductive Health will be covered by my fellow partner Avinash sir. Yes Mohammad Parvez, I am absolutely fine, बढ़िया हूँ। यस करेक्ट। तो first saw and describe a live cell, who first saw and described a live cell? सबसे पहले लाइव सेल किसने देखी थी? Yes happy, very good evening. Yes Antony von Leeuwenhoek, correct. Antony von Leeuwenhoek, Leeuwenhoek correct. Antony von Leeuwenhoek ने फर्स्ट लाइव सेल देखी थी। First cell was discovered by, first cell was discovered by, who first discovered the cell? Cell का मतलब है कंपार्टमेंट, सेल का मतलब होता है कंपार्टमेंट। ये सेल सबसे पहले किसने देखी थी? Robert Hooke. एक्चुअली इन्होंने देखा था सेल वॉल, कॉर्क की स्लाइस को स्टडी किया था रॉबर्ट हुक ने, और इन्होंने देखा था cell wall. Compartment like structures थे ये, slice of cork. Who first discovered nucleus? Nucleus की खोज सबसे पहले किसने की थी? Nucleus was first discovered by, nucleus की खोज किसने की थी? Nucleus was first discovered by, yes Bipin Singh. NCERT के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर किए जा रहे हैं इस चैप्टर के। Yes Robert Brown, correct. Robert Brown, Robert Brown 1831, correct. Year is also correct, 1831। Nucleus, nucleolus की खोज किसने की थी? Nucleolus was discovered by, nucleolus की खोज किसने की थी? Who discovered nucleolus? Yes 1831 is correct. Yes Suraj, yes Lovely, yes Pallavi, yes Vidyut, yes Nitin Rajput, yes Pradeep Yadav, correct, very good. Fontana, Fontana ने न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस की खोज की थी। Fontana discovered nucleolus, correct. तो cell is the fundamental, cell के लिए अगर बोला जाए cell is the fundamental, fundamental Dash and dash unit of life क्या होगा? Fundamental dash and dash unit of life, यहां पर क्या होगा? Dash and dash unit of life, yes, structural as well as functional, correct. Structural unit as well as functional unit, correct. Structural की भी यूनिट है और फंक्शन की भी यूनिट है। कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है सेल से ही मिलकर के बना होगा। तो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, अगर सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन के लिए बोला जाए, cellular organisation is the defining property of living, तो ये सही है गलत है? अगर बोला जाए cellular organisation is the defining property of living, सही है गलत? यस करेक्ट। तो इट इज डिफाइनिंग प्रॉपर्टी, क्योंकि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म बिना सेल के नहीं बना होगा। Yes correct. Next point, in 1838, a German botanist observed that all plants are composed of different kind of cells. 1838 कौन सा साइंटिस्ट थे? साइंटिस्ट का नाम? Yes, Matthias Schleiden, correct. Matthias Schleiden, Matthias Schleiden was the scientist. Schleiden botanist थे, जर्मन बॉटनिस्ट। इसके बाद British geologist reported that cell had a thin outer layer known as, reported that cell had a thin outer layer. इस लेयर का नाम क्या था और इन जोलॉजिस्ट का नाम क्या था? और ये ईयर सही दिया है या गलत दिया है? ये ईयर सही दिया है या गलत दिया है? Yes correct. Plasma membrane, yes 1839 correct. यहाँ पर 1839 होना चाहिए था, 1839, 1893 गलत दिया हुआ है। ब्रिटिश जोलॉजिस्ट थियोडोर श्वान, और इन्होंने क्या देखा था? Cell membrane, cell membrane, cell membrane was first discovered by, who discovered this cell membrane? Cell membrane was first discovered by, cell membrane की खोज किसने की थी? Who discovered this cell membrane? Cell membrane की खोज सबसे पहले किसने की थी? Yes correct, Suman Kumari correct. तो ये थियोडोर श्वान ने, थियोडोर श्वान, इन्होंने ही इसकी खोज की थी। सेल मेम्ब्रेन की खोज सबसे पहले Theodor Schwann. Cell wall is unique feature of plant cell. Cell wall is unique feature of plant cell, ये बॉटनिस्ट ने बताया था या जोलॉजिस्ट ने बताया था? Cell wall is unique feature of plant cell, ये किसने बताया था, बॉटनिस्ट ने या जोलॉजिस्ट ने? Unique feature of plant cells.
This was first told by, सबसे पहले इसे किसने बताया था? बॉटनिस्ट या zoologist? Yes, correct, zoologist, correct, very good, all of you are correct, good, correct. तो ये जूलॉजिस्ट ने सबसे पहले बताया था, British zoologist, correct. Next, Rudolf Virchow first explained that cells divided and new cells are formed from pre-existing cell. Rudolf Virchow first explained that cells divided and new cells are formed from pre-existing cells. ये इन्होंने किस ईयर में एक्सप्लेन किया था? Yes, 1855, correct, correct Hafizur, correct Lovely, yes Nitin Rajput, yes Anishi, correct, yes correct Ananya, correct Aman. 1855, in the year 1855 Rudolf Virchow, इस थ्योरी को क्या बोलते हैं? Cell lineage theory, cell lineage theory, omnis cellula e cellula, omnis cellula e cellula, cell से ही सेल की ओरिजिन हुई है, ऑमनिस सेलुला ई सेलुला, सेल से ही सेल की ओरिजिन हुई है। मॉडिफाइड द सेल थ्योरी, इन्होंने मॉडिफाई किया था क्योंकि थियोडोर श्वान उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे ओरिजिन को। Animal cells contain another non membrane bound organelles called, animal cell में नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स कौन कौन से हैं? एनिमल सेल में नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स कौन कौन से हैं? यस, सेंट्रियोल और सेंट्रियोल, राइबोसोम और सेंट्रियोल राइबोसोम के अलावा दो नाम आए हैं, सेंट्रियोल, राइबोसोम और एक और है। अरे माइटोकॉन्ड्रिया में तो डबल मेम्ब्रेन है, Lovely. Yes, nucleolus, correct Harshit, yes yes correct Sahiba Begum, correct. Nucleolus, ribosomes and centriole, centriole correct. Centriole में नाइन प्लस टू अरेंजमेंट है या nine plus zero? Centriole nine plus two arrangement या नाइन प्लस जीरो? सेंट्रियोल का अरेंजमेंट कैसा है, नाइन प्लस टू या nine plus zero? Yes, centriole both नहीं भाई, नाइन प्लस जीरो। सीलिया और फ्लैजिला का नाइन प्लस टू, करेक्ट। तो यहां पर नाइन क्या होगा? नाइन क्या है ये? पेरिफेरल डबलेट है या peripheral triplet? Is it peripheral doublet और पेरिफेरल ट्रिपलेट? क्या है ये? डबलेट है या पेरिफेरल ट्रिपलेट है? क्या है ये? माइक्रोट्यूब्यूल्स का बना हुआ ट्रिपलेट है या डबलेट है ये?
Is it doublet और ट्रिपलेट? Yes, correct. Triplet, doublet होगा सीलिया और फ्लैजिला में, सीलिया और फ्लैजिला में होगा नाइन प्लस टू, यहां पर होगा ये डबलेट, ये इसमें सेंट्रियोल में होगा triplet. Ribosome, ribosomes eukaryotic, eukaryotic ribosome कौन सा है? सेवेंटी एस या एट्टी एस, कौन सा है eukaryotic ribosome? Which one is eukaryotic ribosome? Seventy S या एट्टी एस, कौन सा है? Both. Yes Nitin Rajput correct, yes Hafizur correct, yes Aman Srivastava correct, yes. Seventy S, seventy S कहां पर होगा? सेवेंटी एस माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में। Organelle within an organelle, organelle within an organelle क्या होगा? Organelle within an organelle, organelle within an organelle क्या होगा? कौन सा है ये? किस ऑर्गेनेल की बात हो रही है? ऑर्गेनेल के अंदर ऑर्गेनेल कौन सा है ये? Yes very good Nitin, correct Hafizur, yes future doctor Suraj, yes Ananya, yes Vidyut, yes Pradeep, correct Sonam, yes correct, correct Gunjan, correct Nikita. तो यहां पर राइबोसोम, राइबोसोम क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होता है, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में। Mitochondria and chloroplast these are autonomous और semi autonomous. Mitochondria and chloroplast कैसे हैं ये? ऑटोनॉमस हैं या semi autonomous? These are autonomous organelle या सेमी ऑटोनॉमस? क्या है ये? ऑटोनॉमस है या सेमी ऑटोनॉमस? यस, क्योंकि इसका डीएनए होगा अपना खुद का, आरएनए होगा, प्रोटीन्स होंगी, बट इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स जो होती है वो न्यूक्लियस के कंट्रोल में होती है, इसलिए ये semi autonomous. Correct. Mitochondria and chloroplast both are semi autonomous. Mycoplasma the smallest cells are only, इसका लेंथ कितना है माइकोप्लाज्मा का? माइकोप्लाज्मा की लेंथ कितनी है? माइकोप्लाज्मा का length, mycoplasma point three micrometer, correct, point three micrometer. और वाइल बैक्टीरिया की, बैक्टीरिया का कितना है? Bacterial is three to five, yes three to five micrometer, correct. Mycoplasma, mycoplasma is also known as PPLO, PPLO pleuropneumonia like organism. Mycoplasma क्या है? PPLO, smallest living cell, smallest living cell भी बोलते हैं, स्मॉलेस्ट लिविंग सेल।
और इसके कई सारे शेप्स होंगे, प्लियोमॉर्फिक होगी, प्लियोमॉर्फिक, प्लियो मतलब मल्टीपल, मॉर्फिक मतलब शेप, प्लियोमॉर्फिक होगी। और ये किसमें पैथोजन का काम करेगी, प्लांट्स में, एनिमल्स में या both? Mycoplasma is pathogenic in plants, animals या बोथ? किसमें मैं? Yes, jokers of plant kingdom भी बोलते हैं, correct. No cell wall, without cell wall है, करेक्ट, यस। तो ये both correct, plants and animals दोनों में ये पैथोजेनिक होगा, correct. Human red blood cells are about in diameter, human red blood cells कितनी है, डायमीटर कितना है ह्यूमन रेड ब्लड सेल का? Diameter of human red blood cell is, yes Nitin Rajput, Hafizur correct, Gunjan correct, yes seven micrometer correct, seven micrometer correct. Human RBC, human RBC कैसे होगी? बाई कॉन्केव, बाई कॉन्केव होगा, मैच्योरिटी पे ई न्यूक्लिएटेड हो जाएगा, न्यूक्लियस रिमूव हो जाता है, ई न्यूक्लिएटेड। इसमें माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह प्रेजेंट होगा या एब्सेंट होगा? माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह प्रेजेंट होगा या एब्सेंट होगा? माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, बाकी के ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होंगे या एब्सेंट होंगे? यस, इसमें एब्सेंट होंगे। एक सेल होती है sieve tube cells, sieve tube cells ये कैसी होती है, न्यूक्लिएटेड या ई न्यूक्लिएटेड? मैच्योरिटी पर ये कैसी होगी, न्यूक्लिएटेड या ई न्यूक्लिएटेड? ये कैसी है sieve tube? Sieve tube is nucleated और ई न्यूक्लिएटेड? यस, ये भी ई न्यूक्लिएटेड, करेक्ट। न्यूक्लियस यहाँ पर भी नहीं होगा। और माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये सब बाकी के ऑर्गेनेल्स, सीव ट्यूब में माइटोकॉन्ड्रिया होगी या नहीं होगी? Yes green lantern, good evening, yes. तो यहाँ पर बाकी के ऑर्गेनेल्स होंगे, होंगे, करेक्ट। आरबीसी में नहीं होंगे। Four basic types, basic shapes of bacteria. Rod like कौन सा है? रॉड लाइक होता है bacillus, bacillus is rod like. Spherical is coccus, spherical is coccus, और spiral is spirillum. Comma shape क्या है? कॉमा शेप क्या है? कॉमा शेप क्या है? Comma shape is vibrio, correct. Vibrio is comma shape, correct. Vibrio comma shape. Cholera किसकी वजह से होता है? कॉलरा का कॉजेटिव एजेंट क्या है? कॉलरा का बैक्टीरिया, ये बैक्टीरियल डिजीज है। कॉलरा किससे होगी? कॉलरा किससे होगी? Yes, vibrio cholerae, correct. Vibrio cholerae से, विब्रियो कॉलरी।
Vibrio cholerae, comma shape bacteria. In addition to genomic DNA, many bacteria have a small outside genomic DNA. These smaller DNA are called. ये जो डीएनए होता है आउटसाइड जीनोमिक डीएनए, इसे बोलते हैं प्लाज्मिड। और इसका शेप कैसा होगा? प्लाज्मिड होगा। इसका शेप कैसा है? लीनियर डीएनए है, सर्कुलर है, क्या है? Is it linear, circular? Yes, correct, circular DNA, correct, circular. Plasmid कैसा होगा? ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग, ट्रू और फॉल्स? ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग, ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग, इसका रेप्लिकेशन जीनोमिक डीएनए पे डिपेंड नहीं करेगा, ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग है। ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है? इज इट ट्रू और फॉल्स? करेक्ट, करेक्ट, तो ये सही है, ये ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग है। No organelles like the ones in eukaryotes are found in prokaryotic cells except for. No organelles like the ones in eukaryotes are found in prokaryotic cells except for. Prokaryotic cell में कौन सा ऑर्गेनेल प्रेजेंट है? जैसे यूकैरियोटिक सेल में है, उनके अलावा कौन सा ऑर्गेनेल प्रेजेंट है प्रोकैरियोटिक सेल में? Except ribosome, correct, except for ribosome. और राइबोसोम प्रोकैरियोटिक सेल में कौन सा टाइप का होगा? राइबोसोम कौन सा टाइप का होगा? राइबोसोम कौन सा टाइप का? यस, सेवेंटी एस, करेक्ट, सेवेंटी एस। और इसकी कौन सी दो सब यूनिट्स? एक है थर्टी एस और दूसरी, एक है थर्टी एस, दूसरी कौन सी है? Thirty S and yes, seventy S, right answer, correct, thirty S and fifty S, yes Suman, correct, thirty S and fifty S, yes और correct Nitin, yes, thirty S and fifty S. इसमें राइबोसोमल आरएनए होता है, राइबोसोमल आरएनए। और क्या प्रेजेंट होगा राइबोसोम्स में? राइबोसोमल आरएनए और क्या प्रेजेंट होगा? Ribosome, seventy S ribosome, ribosomal RNA और क्या प्रेजेंट होगा? ट्वेंटी एट एस राइबोसोमल आरएनए, ये यूकैरियोट्स में होगा। नितिन ट्वेंटी एट नहीं, yes, RNA plus protein, ribosomal RNA plus protein, इनको बोलते हैं ribonucleo protein particles, ribonucleo protein particles, RNA plus protein होगी, ribosomal RNA plus protein present है, करेक्ट, राइबोसोमल आरएनए। और राइबोसोमल आरएनए कौन कौन सा है? ट्वेंटी थ्री एस है, ट्वेंटी फाइव एस नहीं, twenty three S ribosomal RNA, five S ribosomal RNA और sixteen S ribosomal RNA, sixteen S ribosomal RNA.
Glycocalyx could be a loose sheath. अगर ग्लाइकोकैलिक्स लूज शीथ के फॉर्म में तो इसे क्या बोलते हैं, और अगर ये थिक एंड टफ है तब इसे क्या बोलते हैं? लूज शीथ के फॉर्म में तब इसे क्या बोला जाएगा, और थिक एंड टफ है तब इसे क्या बोला जाएगा? Yes correct Aman, correct, correct Nitin Rajput, yes. Slime layer, slime layer correct. और ये क्या है? ये कैप्सूल, करेक्ट। तो cell envelope in bacteria is made up of, cell envelope में कितने कंपोनेंट्स हैं? Cell envelope, outer most envelope क्या है? आउटर मोस्ट लेयर क्या है? नीचे होगी सेल मेम्ब्रेन, इसके ऊपर होगा सेल वॉल, और आउटर मोस्ट लेयर कौन सी होती है? Outer most layer is, yes तीन लेयर हैं, correct, yes Suman correct. Glycocalyx, glycocalyx is the outer most layer, glycocalyx, glycocalyx के नीचे सेल वॉल, सेल वॉल के नीचे cell membrane. The are elongated tubular structures made up of special proteins. कौन से इलोंगेटेड स्ट्रक्चर्स हैं जो स्पेशल प्रोटीन्स के बने हुए हैं बैक्टीरिया में? बैक्टीरिया में कौन से हैं? In bacteria tubular structures, pili, pili are tubular structures, elongated tubular structures, pili are elongated tubular structures, correct. Pili के साथ एक और है फिम्ब्री। किसका नंबर ज्यादा होता है, पिलाई का या फिम्ब्री का? किसका नंबर ज्यादा होता है, पिलाई का या फिम्ब्री का? किसका नंबर ज्यादा है? नहीं अहमद खान, फ्रॉग और अर्थवॉर्म नहीं आएगा। फिम्ब्री, फिम्ब्री का नंबर ज्यादा होगा। Pili is for conjugation, conjugation के लिए होगी conjugation. Fimbriae is for attachment, ये अटैचमेंट के लिए, दोनों का भी वैसे अटैचमेंट है, ये कॉन्जुगेशन में हेल्प करेगी। तो फिम्ब्री का नंबर ज्यादा है, ये 200 से 300 होते हैं। In prokaryotes, ribosomes are associated with the plasma membrane and they are about plasma membrane से एसोसिएटेड है राइबोसोम्स, और इनका साइज क्या है? साइज क्या है राइबोसोम का साइज? फ्रॉग और अर्थवॉर्म नहीं आएगा Ahmad Khan. Yes, 15 to 20 nanometre, correct Nitin Rajput, yes Pradeep Yadav correct, yes Sumit Kumar, yes Mohammad Parvez correct. 15 to 20 nanometre correct.
Next, animal cells have which, which are absent in almost all plant cells. Animal cells में क्या प्रेजेंट है जो प्लांट सेल्स में एब्सेंट है? Animal cells have which are absent in almost all plant cell. बाकी प्लांट सेल्स में एब्सेंट है, क्या प्रेजेंट है? Yes, centriole, correct, centriole. Centriole के पेयर को क्या बोलते हैं? Pair of centriole is known as, pair of centriole is known as, pair of centriole को क्या बोलेंगे? Centrosome, correct, centrosome, centrosome, centrosome is pair of centrioles, 90 degree पर होंगे, correct. The detailed structure of cell membrane was studied only after the advent of electron microscope. Detailed structure cell membrane का इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज होने के बाद डिस्कवर किया गया, और इसकी खोज कब हुई थी? <laughs> Electron microscope was discovered in, yes, 1950s, correct, 1950s, correct. यहां पर जो सेल मेम्ब्रेन है, सेल मेम्ब्रेन में फॉस्फोलिपिड होता है। सेल मेम्ब्रेन का फॉस्फोलिपिड, इसका नाम क्या है फॉस्फोलिपिड का? Name of this phospholipid is, कौन सा phospholipid? Phospholipid, yes, lecithin, correct Anishi, yes Vidyut, correct, yes lecithin, correct, lecithin. Phospholipid is amphipathic, true और फॉल्स? फॉस्फोलिपिड इज एम्फीपैथिक, सही है गलत है? Is it true और false? Yes, correct, correct. Polar head और नॉन पोलर टेल, फैटी एसिड की टेल होगी। In human beings the membrane of the erythrocyte has approximately protein and lipid. Erythrocyte RBC, RBC की जो मेम्ब्रेन है उसमें अप्रोक्सीमेटली कितना प्रोटीन और कितना लिपिड, परसेंट कितना दिया हुआ है, कितना प्रोटीन और कितना lipid? Yes, 52% and 40%, correct, 52% and 40% lipid. An improved model of the structure of membrane was proposed by, improved model of structure of membrane जो एक्सेप्टेड किया गया था ये कौन सा था? इम्प्रूव्ड मॉडल किसने दिया था ये? Singer and Nicolson, correct, Singer and Nicolson, correct, Singer and Nicolson.
Accepted as fluid mosaic model, correct. 1972 में fluid mosaic model, this was proposed in 1972। Fluid mosaic model बोलते हैं, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। इसमें फ्लूइड क्या है, लिपिड या प्रोटीन? फ्लूइड पार्ट क्या था? फ्लूइड पार्ट क्या था, लिपिड या protein? Fluid part is yes lipid, correct. Lipid is fluid. Protein is like the iceberg in the sea of lipids. The Golgi cisternae are arranged near the nuclear with distinct convex face and concave face. तो कॉन्वेक्स फेस को क्या बोलते हैं और कॉन्केव फेस को क्या बोलते हैं? Yes, cis and trans, correct. Cis is forming face, cis is forming and maturing face is trans face. Maturing face कौन सा होता है? ट्रांस फेस। सिस होगा फॉर्मिंग फेस। अच्छा, गोल्गी कॉम्प्लेक्स से जो लाइसोसोम बनेगा वो कौन सा होगा? लाइसोसोम जो बनेगा वो कौन सा होगा? प्राइमरी लाइसोसोम या सेकेंडरी या टर्शरी? कौन सा लाइसोसोम बनेगा? गोल्गी कॉम्प्लेक्स से जो लाइसोसोम बनेगा वो कौन सा लाइसोसोम है? Yes, primary, correct, correct, good. Primary lysosome, correct. Newly pinched off vesicles, they are primary lysosomes. Endomembrane system include, endomembrane system इसमें क्या क्या इंक्लूडेड है? Endomembrane system include, yes Vidyut, correct. G E R L V, yes correct. Golgi complex, endoplasmic reticulum, lysosome and vacuole, correct. और ये किसके लिए? प्लांट के लिए, एनिमल सेल के लिए? इज इट फॉर प्लांट और एनिमल सेल? किसके लिए सही है ये? प्लांट के लिए या एनिमल सेल के लिए? किसके लिए सही है? This is correct for yes plants. Vacuole कहाँ होंगे? प्लांट्स में, plants. Now previous year questions. The shorter and longer arms of submetacentric chromosomes are referred to as. Submetacentric chromosome में cent-, centromere slightly away from the center. एक आर्म छोटी होगी और एक आर्म बड़ी होगी। One arm shorter and one arm longer.
तो शॉर्टर वाली को क्या बोलेंगे और लॉन्गर वाली को क्या बोलेंगे? Yes, P and Q, correct. P and Q, P and Q. P is for petit, petit का मतलब होता है small. P is for petit, petit मतलब स्मॉल। तो ये वाला स्मॉल आर्म, ये वाला लॉन्गर आर्म। सब मेटासेंट्रिक। एनाफेज में इसका शेप कैसा दिखेगा? एनाफेज में जब ये अपोजिट पोल्स पे मूव करेगा सब मेटा, सब मेटासेंट्रिक, तो इसका शेप कैसा दिखेगा? इसका शेप कैसा होगा? सब मेटासेंट्रिक का शेप कैसा होगा? Shape of sub metacentric chromosome will be कैसा होगा shape? Yes Pradeep Yadav, <laughs> V shape नहीं, वी शेप नहीं, इसका शेप होगा L. Sub metacentric, sub metacentric L shape. Metacentric होगा वी शेप। मेटासेंट्रिक में बीचों बीच में होगा, वी शेप होगा, दोनों आर्म्स बराबर। आई शेप, आई शेप किसका है? आई शेप, आई शेप किसका है? आई शेप किसका होगा? आई शेप किसका होगा? यस, आई फॉर आई होगा टीलोसेंट्रिक के लिए, करेक्ट। टर्मिनल पोजीशन पर होगा, टर्मिनल पोजीशन पर आई की तरह। एक्रोसेंट्रिक होगा J shape, acro is J, I is telocentric. The concept of omnis cellula e cellula regarding cell division was first proposed by, ये 2019 में आया था, उसी के पॉइंट्स हैं ये। Concept omnis cellula e cellula regarding cell division, ये सबसे पहले किसने प्रपोज किया था? Who propose this? Yes, Rudolf Virchow. Modification of cell theory, ये भी इन्होंने ही किया था, रडोल्फ विर्को, इन्होंने मॉडिफाई भी किया था, ओरिजिन को एक्सप्लेन किया था। The Golgi complex participates in formation of, Golgi complex किसके फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करेगा? Golgi complex form, yes Misha, very good evening. Yes, किसके? तो ये कई सारे फंक्शंस परफॉर्म करेगा गोल्गी कॉम्प्लेक्स, सेल वॉल का फॉर्मेशन, सेल मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन, लाइसोसोम का फॉर्मेशन, एक्रोसोम का formation, acrosome formation. Main role secretory होगा, मेन रोल इसका क्या है? सिक्रीटरी, सिक्रीटरी सेल्स में प्रेजेंट होगा। एक्रोसोम फॉर्मेशन, स्पर्म में जो हेड होगा एक्रोसोम, गोल्गी कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन करेगा। Yes, glycolipid and glycoproteins transformation, transportation में भी, करेक्ट।
Cell organelle which is responsible for extracting energy from carbohydrates to form ATP. Cell organelle कौन सा है जो एटीपी बनाने में हेल्प करेगा? Cell organelle which is responsible for extracting energy from carbohydrates to form ATP, कौन सा? यस, माइटोकॉन्ड्रिया, करेक्ट, माइटोकॉन्ड्रिया। अगर पूछा जाए एटीपी में high energy bonds, number of high energy bonds in ATP, number of high energy bonds in ATP कितने होंगे? Number of high energy bonds in ATP will be, number of high energy bonds in ATP will be, yes Nitin correct, yes Suman correct, yes Vidyut correct. Adenosine triphosphate है, बट इसमें एडिनोसिन के साथ एक जो होगा वो नॉर्मल होगा। ये, ये दो हाई एनर्जी बॉन्ड्स हैं, दो हाई एनर्जी बॉन्ड्स, तीसरा वाला <laughs> कंपैरेटिवली नॉर्मल होगा, तो दो हाई एनर्जी बॉन्ड्स। माइटोकॉन्ड्रिया में क्रेब्स साइकिल कहां पर होगी? माइटोकॉन्ड्रिया में क्रेब्स साइकिल कहां पर होती है? Krebs cycle will take place in mitochondria में क्रेब्स साइकिल कहां पर होगी? यस, मैट्रिक्स में, करेक्ट, मैट्रिक्स में। क्रेब्स साइकिल का कौन सा एंजाइम है जो मैट्रिक्स में एब्सेंट है? क्रेब्स साइकिल का कौन सा एंजाइम है जो मैट्रिक्स में एब्सेंट है? Which enzyme is absent in matrix? कौन सा एंजाइम है क्रेब्स साइकिल का जो मैट्रिक्स में एब्सेंट है? Succinate dehydrogenase, succinate dehydrogenase, yes Harshit, very good. Succinate dehydrogenase ये मेम्ब्रेन बाउंड होता है, मेम्ब्रेन बाउंड आया हुआ क्वेश्चन है पीवीएस पीवाईक्यू का, ये भी succinate dehydrogenase, correct. Next, cell organelle containing hydrolytic enzyme, cell organelle जिसमें हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स प्रेजेंट है, सेल ऑर्गेनेल जिसमें हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स प्रेजेंट है कौन सा है? Cell organelle in which hydrolytic enzymes are present, yes lysosome, correct. तो लाइसोसोम में कौन से, किस क्लास के हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स हैं, किस क्लास के हैं? कार्बोहाइड्रेज है, प्रोटीएज है, न्यूक्लिएज है या फिर लाइपेज है? किस क्लास के हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स है, किस कौन से क्लास को डाइजेस्ट करेंगे? कार्बोहाइड्रेज, प्रोटीएज, न्यूक्लिएज या लाइपेज या all? Yes Sonam correct, yes Saurabh Pandey correct, yes Suman Kumari correct, yes Harshita correct, yes Unnati correct, all of you correct, yes. तो ये सारे ही करेंगे, कार्बोहाइड्रेट्स भी कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करेगा। पीएच कितना होगा, एसिडिक पीएच या अल्कलाइन पीएच पे?
तो all class of hydrolytic enzymes, all class of hydrolytic enzymes are present. PH कौन सा होगा, एसिडिक पीएच या बेसिक पीएच पर? Yes, acidic pH, correct. 4 to 5 के बीच में एसिडिक पीएच, करेक्ट। ऑटोफैगी और ऑटोलिसिस, ऑटोफैगी क्या होगा? ऑटोफैगी लाइसोसोम की वजह से होगी, और इसमें ऑटोफैगी में क्या होगा, सेल का डाइजेशन होगा या ऑर्गेनेल का डाइजेशन? सेल का डाइजेशन या ऑर्गेनेल का डाइजेशन, ऑटोफैगी। यस विद्युत, करेक्ट। सेल ऑर्गेनेल, अपना खुद का जब सेल ऑर्गेनेल डाइजेस्ट करेगी, कोई सेल ऑर्गेनेल डैमेज है या डेड होने वाला, तो सेल ऑर्गेनेल का डाइजेशन, सेल ऑर्गेनेल और सेल्फ की सेल का अगर डाइजेशन करेगा, सेल्फ सेल अगर डाइजेस्ट होगी तो इसको बोलेंगे ऑटोलिसिस। खुद की सेल का डाइजेशन, जिस सेल में प्रेजेंट है उस सेल का डाइजेशन अगर कर देगा तो ऑटोलिसिस। हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स अगर सेल में रिलीज हो जाएँगे तो autolysis. Microtubules are the constituent of, 2016 में पूछा गया है। माइक्रोट्यूब्यूल्स साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स हैं ये माइक्रोट्यूब्यूल्स, ये कॉन्स्टिट्यूएंट हैं किसका? Microtubules are the constituent of, किसका कॉन्स्टिट्यूएंट है ये? Microtubules are the constituent of spindle fibres, spindle fibres और स्पिंडल फाइबर्स के अलावा yes cilia flagella, correct Nitin Rajput, correct, cilia and flagella. Microtubules, ये जो साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स हैं ये हॉलो है या सॉलिड है? ये हॉलो टाइप का है या सॉलिड है? Microtubules, cytoskeletal elements, microtubules, microfilaments और इंटरमीडिएट फिलामेंट्स, तीन है कंपोनेंट्स। ये वाला कैसा है, हॉलो या सॉलिड? ये भी क्वेश्चन आया हुआ है पीवाईक्यू में। Yes correct, this is hollow. तो माइक्रोट्यूब्यूल्स ये हॉलो होंगे। Next, identify the following disc shape sacs in Golgi apparatus. Golgi apparatus में जो डिस्क शेप सैक होते हैं उसका नाम क्या है? गोल्गी अपरेटस में जो डिस्क शेप सैक है, 2015 का क्वेश्चन है ये, neet 2015 में पूछा गया है। Yes cisternae, correct, cisternae correct. Condense structure of DNA, condense structure of DNA is known as, condense structure of DNA को क्या बोला जाएगा? Yes very good Harshit, yes Suman correct, yes Sonam Sharma correct, Vidyut correct. Chromatin, this is chromatin, correct. Flat membranous sac in stroma, flat membranous sac stroma में जो होंगे इनको क्या बोला जाएगा?
Flat membranous sac, yes, thylakoid, correct, this is thylakoid. Thylakoid, thylakoid का जो स्टैक होगा उसको क्या बोलोगे? Stack of thylakoids is known as, stack of thylakoids is known as, thylakoids का जो गट्ठर बनेगा, बंडल बनेगा, उसको क्या बोला जाएगा? Stack of thylakoids is grana, correct, correct Vidyut, yes Nitin Rajput, yes Fatima, yes correct Hafizur, grana, this is granum. Stack पूछा हुआ है इसलिए granum, granum is singular, grana is plural. Infoldings in mitochondria, mitochondria में जो इनफोल्डिंग्स होती है उन्हें क्या बोलेंगे? माइटोकॉन्ड्रिया में जो इनफोल्डिंग्स होंगी, yes cristae, correct, cristae. F O F one particles कहां पर होंगे? F O F one particles कहां पर होंगे? F O F one particles mitochondria में F O F one particles कहां पर होंगे? Yes, inner membrane, correct. F O F one particles are also known as oxysome, कहां पर होंगे? Inner membrane. The solid linear cytoskeletal elements having a diameter of 6 nanometer and made up of a single type of monomer are known as. Solid है, 6 नैनोमीटर का डायमीटर है और single type of monomer, monomer का बना हुआ है। ये कौन सा साइटोस्केलेटल एलिमेंट की बात हो रही है? साइटोस्केलेटल एलिमेंट तीन है, माइक्रोट्यूब्यूल्स, इंटरमीडिएट फिलामेंट्स और माइक्रोफिलामेंट्स, ये तीन है साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स। किसकी बात हो रही है? यस करेक्ट, तो ये माइक्रोफिलामेंट्स, करेक्ट, माइक्रोफिलामेंट्स सॉलिड है, मोनोमर के बने हुए हैं और इनका डायमीटर जो होगा 6 nanometer, correct. Cytoskeletal elements are present in prokaryotes, true और false? Cytoskeletal elements are present in prokaryotes, is it true और false? Cytoskeletal elements present in prokaryotes, prokaryotes में प्रेजेंट है ये, अगर ये बोला जाए तो ये सही होगा या गलत? Cytoskeletal elements in prokaryotes, yes good Sanjana, correct, yes Hafizur, yes correct. ये फॉल्स है, ये फॉल्स है। साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स सिर्फ और सिर्फ किसमें प्रेजेंट हैं? यूकैरियोट्स में। Osmotic expansion of a cell kept in water is chiefly regulated by, osmotic expansion जो होता है सेल का, वाटर इज रेगुलेटेड बाय, अगर वाटर में रखी हुई है सेल, सेल स्वेल हो जाएगी, यूकैरियोटिक सीलिया फ्लैजिला में, यूकैरियोटिक में, यस करेक्ट, वैक्यूल। और वैक्यूल की मेम्ब्रेन को क्या बोलेंगे? वैक्यूल की मेम्ब्रेन को क्या बोला जाएगा? Vacuolar membrane is known as, vacuole की मेम्ब्रेन को क्या बोला जाएगा? वैक्यूल की मेम्ब्रेन को क्या बोलोगे? Tonoplast, correct, this is tonoplast, tonoplast. और टोनोप्लास्ट जो होगी आयंस को कैसे पंप करेगी, पैसिवली या एक्टिवली? वैक्यूल में कैसे पहुंचाएगी, पैसिवली या एक्टिवली? आयंस को कैसे पंप करती है, आयंस को कैसे पहुंचाएगी वैक्यूलर सैप में? Yes correct, actively, correct, against the concentration gradient, correct. Major site for synthesis of lipids is, major site for synthesis of lipids, lipids के लिए मेजर साइट सिंथेसिस की क्या है? Major site for the synthesis of lipids is, yes correct, smooth endoplasmic reticulum, correct, smooth endoplasmic reticulum. Next, the term is used for a layer surrounding the cell wall of bacteria. Term is used for a layer surrounding the cell wall of bacteria. Bacteria की layer surrounding the cell wall, cell wall के बाहर कौन सी लेयर होगी? Glycocalyx. Yes Anishi correct, yes Nitin correct, yes Sanjana correct, yes Vidyut correct, yes future doctor, yes Hafizur, yes Sonam correct. Glycocalyx. तो ग्लाइकोकैलिक्स हम लोग देख चुके हैं, ये स्लाइम लेयर के फॉर्म में होगा या कैप्सूल के फॉर्म में होगा, थिक एंड टफ है तो capsule. Plastid that contain stored food material, store food material जिसमें होगा उस प्लास्टिड को क्या बोलोगे? प्लास्टिड तीन तरीके के होते हैं, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। नहीं पल्लवी कल नहीं आएगा, फ्रॉग एंड अर्थवर्म, कॉकरोच आएगा। यस करेक्ट, ल्यूकोप्लास्ट। ल्यूकोप्लास्ट फिर तीन तरह के हैं, ल्यूकोप्लास्ट, अमाइलोप्लास्ट, एल्यूरोप्लास्ट और तीसरा कौन सा है? अमाइलोप्लास्ट, एल्यूरोप्लास्ट और तीसरा कौन सा है? Third one is amylo for starch, ये स्टार्च के लिए, एल्यूरो प्रोटीन के लिए, और तीसरा कौन सा है? Third one is, yes good, yes Vidyut correct, Lovely correct, Suman correct, yes Sanjana, yes Sonam, yes correct, elaioplast. और ये किसके लिए? इलायोप्लास्ट इज फॉर, इलायोप्लास्ट किसके लिए? Oils and fats.
Next, peptide synthesis inside a cell takes place in. Peptide synthesis cell में कहां पर होगी? Peptide synthesis inside a cell कहां पर होगी? Peptide synthesis, peptide synthesis inside a cell, yes, ribosomes, correct. Rough endoplasmic reticulum पे। Important site for formation of glycoprotein and glycolipids, important site for formation of glycoprotein and glycolipids कहां पर होगा? Yes, Golgi complex, correct, Golgi complex. Golgi complex में कंपोनेंट्स क्या होते हैं? सिस्टर्नी है, ट्यूब्यूल्स हैं, वेसिकल्स हैं, और क्या है? सिस्टर्नी, ट्यूब्यूल्स, वेसिकल्स और, और क्या कंपोनेंट में होगा? गोल्गी कॉम्प्लेक्स के कंपोनेंट्स में क्या क्या होगा? Component of Golgi complex, cisternae, tubules, vesicles and vacuoles. Vacuoles. Name, name the part of endomembrane system. Name the part of endomembrane system. Endomembrane system में गोल्गी कॉम्प्लेक्स, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और वैक्यूल्स, ये 2011 में पूछा गया है। आप लोग ऑलरेडी बता चुके हो। Endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosomes and vacuoles. The main <laughs> arena of various type of activities of a cell. Activities cell की कहां पर होंगी? मेन एरेना कहां पर है? एक्टिविटी सेंटर कहां पर होगा? Activity center is in cytoplasm, correct. Main arena is in cytoplasm, correct. NEET 2010 का क्वेश्चन था। An elaborate network of filamentous proteinaceous structure present in the cytoplasm which helps in the maintenance of cell shape. Cell की शेप को मेंटेन करता है, इसको क्या बोलते हैं? सेल की शेप को मेंटेन करेगा, सेल की shape cytoskeleton, correct, cytoskeleton, cytoskeletal elements. Middle lamella is composed mainly of, middle lamella किसकी बनी होगी? Middle lamella is made up of, middle lamella, yes, calcium pectate, correct, calcium pectate. First layer formed during cytokinesis, first layer formed during cytokinesis कौन सी है? First layer formed during cytokinesis, cell wall की कौन सी लेयर सबसे पहले जो बनेगी? First layer formed during cytokinesis is यस, सबसे पहले मिडिल लैमेला, सबसे पहले middle lamella, middle lamella. Cytoskeleton is made up of, cytoskeleton, cytoskeleton किसका बना हुआ है? साइटोस्केलेटन में माइक्रोट्यूब्यूल्स, अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था, माइक्रोट्यूब्यूल्स, माइक्रोफिलामेंट्स, माइक्रोफिलामेंट्स और इंटरमीडिएट फिलामेंट्स, इंटरमीडिएट फिलामेंट्स, तीन कंपोनेंट्स होंगे। प्रोटीनिशियस फिलामेंट्स प्रोटीन के बने हुए हैं। Connection between adjacent cells are known as, plant cell में connection between adjacent cells, plant cell की अगर बात की जाए तो connection between adjacent cells are known as, plant cell में connection between adjacent cells, yes, plasmodesmata, correct, plasmodesmata, plasmodesmata होगा, करेक्ट। एनिमल सेल्स में, अगर एनिमल सेल्स में पूछा जाए तब एनिमल सेल्स में कौन सा होगा? एनिमल सेल्स में yes, gap junctions, correct. The cell organelle in which the germinating seeds, ये हटा दो, the two subunits of ribosome remain united at a critical ion level of, किस आयन के कंसंट्रेशन पर डिपेंड करेगा? थर्टी एस और फिफ्टी एस ये दोनों साथ में आएँगे किस आयन के कंसंट्रेशन की वजह से? अगर सेवेंटी एस है तब, yes, correct, correct, magnesium ion, magnesium ion. Polysome या पॉलीराइबोसोम का फॉर्मेशन भी मैग्नीशियम आयन के कॉन्सेंट्रेशन पर डिपेंड करेगा। नॉट ट्रू और false. Specialized undifferentiated form of cell membrane called mesosome is characteristic of prokaryotes. Characteristic of prokaryote. A specialized undifferentiated form of cell membrane जिसको मीजोसोम कहते हैं, ये प्रोकैरियोट का कैरेक्टरिस्टिक है। ये सही है गलत? Yes, so this is false. <laughs> ये क्या है? ये फॉल्स है। अनडिफरेंशिएटेड नहीं, यहाँ पर क्या होना चाहिए था? डिफरेंशिएटेड, स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर है, डिफरेंशिएटेड है, ये डिफरेंशिएटेड है, अनडिफरेंशिएटेड नहीं है। Mesosome is equivalent to, mesosome is equivalent to which eukaryotic structure? किसके इक्विवेलेंट है? किसके इक्विवेलेंट है ये? मीजोसोम किसके इक्विवेलेंट है? Mitochondria, correct, correct, this is equivalent to mitochondria. Plasma membrane is semi permeable in nature and interacts with the outside world. Plasma membrane कैसा है? सेमी परमिएबल है and interacts with the outside world. Is it true और फॉल्स? ये स्टेटमेंट सही है गलत है?
Yes Vidyut, correct. So this is also false. Semi permeable की जगह क्या होगा? सेमी परमिएबल की जगह यस सेलेक्टिवली परमिएबल, करेक्ट। ये सेलेक्टिवली परमिएबल है, सेलेक्टिवली परमिएबल। सेमी परमिएबल का मतलब क्या हुआ? सॉल्यूट सॉल्वेंट कौन जाएगा? सॉल्यूट जाएगा या सॉल्वेंट जाएगा या दोनों जा सकते हैं? सेमी परमिएबल सॉल्यूट जाएगा या सॉल्वेंट जाएगा या दोनों जा सकते हैं? कौन जाएगा? यस, दोनों होते तो फ्रीली परमिएबल होता। अगर दोनों जाएँगे सॉल्यूट और सॉल्वेंट तो फ्रीली परमिएबल। सेमी, सेमी मतलब हाफ, तो सॉल्यूट नहीं जाएगा, सिर्फ सॉल्वेंट जाएगा, सिर्फ सॉल्वेंट जाएगा। और अगर सेलेक्टिव सॉल्यूट भी जाए, सॉल्वेंट तो जाएगा ही, सॉल्यूट में भी से भी कुछ सॉल्यूट्स जा सकें, तब उसको बोला जाएगा सेलेक्टिवली परमिएबल। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसी है? सेलेक्टिवली परमिएबल है। सॉल्वेंट जाएगा प्लस कुछ सॉल्यूट्स जाएँगे, सारे नहीं, कुछ सॉल्यूट्स भी जा सकते हैं। Fimbriae are large bristle like fibres sprouting out of the cell. Fimbriae क्या है? लार्ज ब्रिसल लाइक फाइबर्स हैं sprouting out of the cell. Is it true और false? Question number 44। Fimbriae, yes correct Anishi, correct, yes Suman correct. तो ये फॉल्स है, यहां पर लार्ज नहीं स्मॉल होना चाहिए था, small. Inclusion bodies are membrane bound system and lie free in cytoplasm. Inclusion bodies ये मेम्ब्रेन बाउंड है और ये फ्री, फ्रीली प्रेजेंट होती हैं साइटोप्लाज्म में। इज इट ट्रू और फॉल्स? यस, ये फॉल्स है। ये मेम्ब्रेन बाउंड नहीं है, मेम्ब्रेन एब्सेंट है, नॉन मेम्ब्रेनस। इंक्लूजन बॉडी ये लिविंग है या नॉन लिविंग है? लिविंग और नॉन लिविंग, ये लिविंग है या non living? Inclusion body, yes this is non living, correct, non living. और इंक्लूजन बॉडीज कौन कौन सी हैं? Inclusion bodies food reserve, food reserve के फॉर्म में, इनऑर्गेनिक इंक्लूजन्स के फॉर्म में, इनऑर्गेनिक इंक्लूजन्स, और तीसरा है gas vacuole, gas vacuole, food reserve, inorganic inclusions और गैस वैक्यूल के फॉर्म में। Cell wall help in cell to cell interaction and provide barrier to undesirable macromolecule. Cell wall का काम क्या है? ये सेल टू सेल इंटरेक्शन में हेल्प करेगी और प्रोवाइड करती है बैरियर किसके लिए? मैक्रोमोलिक्यूल्स के लिए। ट्रू और फॉल्स?
Yes, correct. So this is true. Cell wall कैसा है? Cell wall is non living rigid structure. True और false? Cell wall non living है और रिजिड स्ट्रक्चर है। This is rigid structure. True और false? Yes, correct. This is also true. Correct. Algae में Cell wall किसका बना हुआ है? In algae cell wall is made up of, algae में Cell wall किसका बना है? सेलुलोज, सेलुलोज, गैलेक्टेंस, मैनन्स एंड चौथा आपके एनसीईआरटी में क्या दिया हुआ है? सेलुलोज, गैलेक्टेंस, मैनन्स एंड क्या होगा? Yes, minerals, correct, minerals present होंगे, मिनरल्स। Cell wall कैसा होगा? Semi permeable, is it semi permeable, selectively permeable, impermeable या फ्रीली परमिएबल? कैसा है Cell wall? Cell wall कैसा होगा? Cell wall कैसा है? Yes, good, freely permeable, correct. Cell wall is freely permeable. Golgi apparatus consists of many flat disc-shaped sacs or cisternae of 0.05 micrometer to 0.1 micrometer. सही है, सिस्टर्नी का ये सिस्टर्नी का साइज सही दिया हुआ है। Yes, it is false. 0.5 से है ये, 0.5 micrometer to 0.1 micrometer, 0.5 to 1, 0.5 to 1, ये 1 माइक्रोमीटर है, 0.5 to 1. Vacuole can occupy up to 90% of the volume of the cell. Is it true or false? Vacuole, vacuole क्या सही होगा? Yes, correct, correct. So this is true. 48, this is true. Next, the tonoplast facilitate the transport of a number of ions and other materials along concentration gradient into the vacuole. Facilitate करता है <coughs> along the concentration gradient ions and other materials. True है या false? 49.
Yes, this is against the concentration gradient. Along नहीं, ये अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट होगा, एटीपी खर्च होगी, एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा, तो ये false, this is false, true नहीं होगा, ये फॉल्स है। 49 is false. Next, the number of mitochondria per cell is variable depending on physiological activity of cell. Mitochondria का नंबर वेरी करेगा, ये डिपेंड करता है फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी पर। ये स्टेटमेंट सही है गलत है? Is this statement true और फॉल्स? करेक्ट। तो जो जितनी ज़्यादा मेटाबॉलिकली एक्टिव होगी उसमें माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर ज़्यादा होगा। True. Plastids are found in all plant cells except euglenoids. Plastids are found in all plant cell except euglenoids. सही है गलत? Yes, this is false. Correct, this is false. ये यूग्लिनॉइड्स में भी प्रेजेंट होते हैं, प्रेजेंट इन यूग्लिनॉइड्स। यूग्लिनॉइड्स में मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैसा है? यूग्लिनॉइड्स का मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैसा होगा? यूग्लिनॉइड्स का मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैसा होगा? Mode of nutrition in euglenoids is yes mixotrophic, correct, it is mixotrophic, it is mixotrophic. Sunlight के प्रेजेंस में ये ऑटोट्रॉफिक होगा, सनलाइट के प्रेजेंस में ऑटोट्रॉफिक, अदरवाइज ये प्रेडेटर्स की तरह एक्ट करते हैं, प्रेडेटर्स की तरह। यूग्लिनॉइड्स में सेल वॉल किसकी बनी हुई है? यूग्लिनॉइड्स में सेल वॉल किसकी बनी है? Cell wall in euglenoids is made up of, cell wall in euglenoids is made up of किसकी बनी है सेल वॉल यूग्लिनॉइड्स में? Yes Nitin correct, yes Hafizur correct, yes Suman correct. Cell wall is absent, cell wall की जगह पर पेलिकल प्रेजेंट है, और पेलिकल कैसा होगा? Protein rich, protein rich pellicle is present. The eukaryotic ribosomes are 80S while the prokaryotic ribosomes are 70S. Here यहाँ पर S क्या है? सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट। ये सही है गलत? ये सही है या गलत? ट्रू कैसे होगा ये? एस क्या होता है? एस इज, एस क्या है? एस क्या है? S is Svedberg unit. <coughs> S क्या है? S is Svedberg unit. Svedberg unit है ये, स्वेडबर्ग यूनिट है ये। सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट बताएगा, बट ये स्वेडबर्ग यूनिट है सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट के लिए। Filamentous non-proteinaceous structure present in the cytoplasm is collectively referred as cytoskeleton. Filamentous non-proteinaceous structure present in the cytoplasm is collectively referred as cytoskeleton. Filamentous non-proteinaceous. Yes, correct. तो यहाँ पर प्रोटीनेशियस, ये नॉन प्रोटीनेशियस वर्ड गलत दिया हो तो ये भी false, correct. Next, the axoneme of cilia और flagella bear 9 pairs of triplets of radially arranged peripheral microtubules. क्या सही है, ट्रू है या फॉल्स है? एक्सोनीम ऑफ सीलिया और फ्लैजिला, सीलिया और फ्लैजिला में ट्रिपलेट्स हैं 9 पेयर के। यस, सीलिया और फ्लैजिला में 9 प्लस 2, 9 क्या है? पेरिफेरल डबलेट्स, ये पेरिफेरल डबलेट्स हैं, पेरिफेरल डबलेट्स। और 2 क्या है? ये 2 क्या है? Surrounded by sheath, central sheath. ये क्या है? ये सिंगलेट्स हैं, दो सिंगलेट्स। यस, सिंगलेट्स, करेक्ट। तो 9 प्लस 2, तो यहाँ पर ट्रिपलेट्स नहीं होना चाहिए, तो ट्रिपलेट वर्ड गलत दिया हुआ है, फॉल्स, और ये पेयर नहीं होगा। Material of nucleus stained by the basic dye was given the name chromatin by Flemming. Nucleus का मटेरियल जो बेसिक डाई से स्टेन किया गया था, इसको क्रोमेटिन नाम दिया था फ्लेमिंग ने। ये सही है गलत है? 55, yes correct, so this is true. Chromatin contains DNA and some basic amino acid called histones. Chromatin में डीएनए है और बेसिक अमाइनो एसिड है जिनको हिस्टोन्स बोलते हैं। सही है गलत है? Is it true और false? <clears throat> Yes Anishi correct. Acetocarmine yes.
ये ट्रू नहीं है, ये फॉल्स है, दिस इज फॉल्स। हिस्टोन्स क्या है? अमाइनो एसिड नहीं है, ये प्रोटीन्स हैं, proteins. Basic amino acid rich होता है, बेसिक अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट होते हैं, बेसिक अमाइनो एसिड रिच। और बेसिक अमाइनो एसिड कौन से हैं? Lysine and arginine, lysine and arginine. तो ये हिस्टोन्स आर अमाइनो एसिड, ये गलत है, ये प्रोटीन्स हैं, तो इसलिए false. So thank you all of you, we have covered this chapter. इसके पी वाई क्यूज, इसके फिल इन द ब्लैंक्स और ट्रू और फॉल्स सब हो गया। Now my fellow partner Avinash sir will continue with the reproductive health. Last topic इस बायो TOPIC TEST SERIES का। So thank you all of you, thank you so much. Sadiq Sheikh, yes Suman, welcome, thank you all of you, thank you Nitin. आइए सर, वेलकम,
Thank you sir.
ये लीजिए।
Good evening बच्चों, नमस्कार। Good evening, good evening. Sadiq, Diva Afreen, Sonam good evening. Hafizar Rahman good evening. Lovely good evening. Vidyut good evening. Harshita, Nitin Rajput good evening. Sonam good evening. Good evening, good evening. तो जल्दी से हम लोग स्टार्ट करते हैं। Reproductive health, reproductive health आपके सामने है। Family planning where initiated in India. India में <coughs> फैमिली प्लानिंग कब स्टार्ट किया गया? बिल्कुल सही, 1951, 1951 बिल्कुल। नेक्स्ट है, यहां पर आपको बताना है should be user friendly, easily available, effective and reversible with no और लीस्ट साइड इफेक्ट।
फटाफट हम लोग कर लेते हैं, देख लेते हैं इस चैप्टर को, छोटा चैप्टर है। जेसिका गौतम आइडियल बिल्कुल सही है, आइडियल कंट्रासेप्टिव। हर्षिता बिल्कुल, सादिक शेख बिल्कुल सही है। तो आइडियल कंट्रासेप्टिव, आइडियल कंट्रासेप्टिव। कुछ पॉइंट है देखना, देख लीजिए आप लोग। Ovum and sperm are prevented from with the help of barrier. Barrier के रिस्पेक्ट में बताना है आपको। एनसीईआरटी की लाइन है, पेज नंबर 60 से है क्वेश्चन। बिल्कुल, क्या बात है सौरभ पांडे, बिल्कुल बहुत अच्छा। Physical meeting, physical meeting, physical meeting होगा। <coughs> एनसीईआरटी की लाइन है, देखते हैं। फिजिकल मीटिंग बिल्कुल सोनम सही है। जल्दी यहां पर देखिए, बिल्कुल सभी का सही है। यहां पर देखिए, diaphragm, cervical caps and warts are barrier made of rubber that are inserted into reproductive tract. Male या फीमेल, ऑप्शन है आपके पास मेल या फीमेल, ऑप्शन है मेल या फीमेल। फटाफट आंसर। बिल्कुल सही, क्या बात है, फीमेल, यस फीमेल, फीमेल बिल्कुल सही जवाब फीमेल। चलिए यहां पर देखिए, इन मेथड, वो कौन सा मेथड है in which the male partner withdraw his penis from the vagina just before ejaculation. और बताइएगा ये नेचुरल है कि नहीं? बिल्कुल सही हर्षिता वर्मा, विथड्रॉल और क्वाइटस इंटरप्टस, विथड्रॉल और बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
और क्वाइटस इंटरप्टस, बिल्कुल करेक्ट, सही जवाब। नेचुरल है, बिल्कुल सही, natural and traditional, natural and traditional. Copper releasing IUD, copper releasing IUD बहुत अच्छा टॉपिक है। आईयूडी मोस्ट कॉमन है, most widely accepted in India, ideal contraceptive for female, most widely accepted in India. नाम क्या है इसका? मल्टी लोड, बिल्कुल एक छूटा है ना इसमें, तो मल्टी लोड 375। जल्दी बताइए, हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी का नाम, हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी का नाम बताइए जरा। हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी का नाम दो है, दो में से एक बताइए कोई। एलएनजी, बिल्कुल एलएनजी 20, क्या बात है, एलएनजी 20, एलएनजी 20, प्रोजेस्टासर्ट, बिल्कुल सही। अच्छा, नॉन मेडिकेटेड आईयूडी बताइए, non medicated IUD, non medicated IUD का नाम बताइए। डायरेक्ट ये सब याद कर लीजिएगा। नॉन मेडिकेटेड आईयूडी, बिल्कुल सही, लिप्स लूप, बिल्कुल सही, लिप्स लूप, लिप्स लूप, बिल्कुल सही, करेक्ट जवाब, लिप्स लूप। अच्छा ये बताइए बेटा, इस डिवाइस को अगर फिट करना है यूटेरस में तो स्वयं कर सकते हैं या डॉक्टर की जरूरत पड़ेगी या नर्स की जरूरत पड़ेगी? बताइए, इट सेल्फ कर सकते हैं या with the help of doctor और नर्स? बिल्कुल सही सादिक सैक, बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर और नर्स, बिल्कुल correct answer. Periodic abstinence is one such method in which the couples avoid or abstain from coitus from day of the menstrual cycle. बताइए कैसा मेथड है, नेचुरल है या ट्रेडिशनल है? नेचुरल या ट्रेडिशनल? और इसमें बिल्कुल सही, ब-, बहुत सही जवाब टेन टू सेवनटीन, क्या बात है, टेन टू सेवनटीन बहुत अच्छा जवाब है, टेन टू सेवनटीन। हाँ, नेचुरल एंड ट्रेडिशनल, अनीसी कटियार, बिल्कुल सही जवाब। अच्छा, नेचुरल का बेटा यहां पर बताइए, एक मेथड बताइए कंट्रासेप्टिव का नेचुरल में जो अप्लीकेबल होता है only six month, only six month, only six month तक अप्लीकेबल होता है नेचुरल का, बताइए कौन है?
Natural only 6 month, बिल्कुल सही। लैक्टेशनल एमेनोरिया, बिल्कुल सही, बहुत अच्छा, बिल्कुल सही। इसके बाद देखते हैं withdrawal और coitus interruptus is method in which the male partner withdraw his penis from the vagina just after ejaculation. True और फॉल्स? ट्रू और फॉल्स? ये क्वेश्चन आ चुका है, रिपीट कर रहा है, देखते हैं कौन सही बताता है। ट्रू और फॉल्स? जेसिका एक बार फिर चेक करिए, सोनम चेक करिए। हाँ बिल्कुल सही, हफीजर रहमान बिल्कुल सही है। ये फॉल्स है, फॉल्स होगा तो आंसर क्या होगा? फॉल्स है। गच्चा खा गए आप लोग, रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। बिल्कुल सही, आफ्टर नहीं होगा। यहां पर देखिएगा बच्चा, सर जी ये देखिए आफ्टर नहीं बिफोर होगा, बिफोर होगा। यही छोटी-छोटी गलतियां हो जाती हैं, इसी को दूर करना है। Diaphragm, cervical caps and walls are barrier made of rubber that are inserted into male reproductive tract. True or false? True or false? Repeat किया है फिर ये, बिल्कुल सही। इस बार आप लोग सही जवाब दिए हैं, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो ये फॉल्स है, और होना क्या चाहिए? फॉल्स है, होना क्या चाहिए? मेल की जगह फीमेल होना चाहिए, फीमेल, फीमेल, मेल की जगह फीमेल, बिल्कुल सही। सहेली, the new oral contraceptive for the females contain a preparation. यहां पर बताना है आपको, देखते हैं कौन बताता है जल्दी, फटाफट फटाफट। क्या बात है, अनिसी कटियार, बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल नॉन स्टेरॉइडल, नॉन स्टेरॉइडल, क्या बात है, बिल्कुल सही, non steroidal, non steroidal, non. अच्छा ये बताइए कहां पर डेवलप किया गया है, इंस्टीट्यूट का नाम बताइए जहां पर इसको डेवलप किया गया है। सहेली सीडीआरआई, बिल्कुल सही, कहां पे है? लखनऊ सीडीआरआई, बिल्कुल सही जवाब, सीडीआरआई लखनऊ। यहां पर देखिए, administration of progestasert progestogen oestrogen combination और IUD within of coitus have been found to be very effective.
बताइए, आवर्स का नाम बताना है, आवर्स, बिल्कुल सही, बिल्कुल 72 आवर्स, 72 आवर्स, 72 आवर्स, बिल्कुल सही जवाब। 12 है, progestogens alone or combination with estrogen be used by female as injection or implant under the, क्या बात है, बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन आते ही आंसर आ गया, स्किन होगा, बिल्कुल सही, स्किन, स्किन। बहुत अच्छी तैयारी है, पेपर अच्छा जाएगा आपका। Termination of pregnancy before full term is called medical termination of pregnancy, MTP, MTP. जल्दी बताइए, जल्दी, बिल्कुल सही जवाब जेसिका, वॉलंटरी, वॉलंटरी। अच्छा और क्या बोल सकते हैं, क्या बात है जेसिका, बहुत अच्छा, इंटेंशनल और इंटेंशनल, तो वॉलंटरी होगा या इंटेंशनल हो सकता है, दोनों ध्यान रखिएगा, इंटेंशनल, वॉलंटरी या इंटेंशनल। अच्छा ये बताइए बेटा, विद इन द 12 वीक, ध्यान से सुनिएगा, within the first 12 week of pregnancy कितने रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर, प्रैक्टिशनर की जरूरत पड़ेगी? Within first 12 week of pregnancy कितने मेडिकल प्रैक्टिशनर की जरूरत पड़ेगी या ओपिनियन चाहिए? 1 और 2, 1 और 2, 1, 1, 1, 1, बिल्कुल सही, 1 होगा। और ग्रेटर देन 12, ग्रेटर देन 12 वीक एंड फीवर कितना, फीवर कितना बेटा, 24 वीक, 24 वीक, तो कितने, 2 मेडिकल प्रैक्टिशनर, 2 मेडिकल प्रैक्टिशनर। ध्यान रखिएगा, नया टॉपिक ऐड किया गया है 2-3 साल के अंदर ही, ये ध्यान रखिएगा। तो इसके बाद देखिए, in vasectomy a small part of vas deferens is removed और tied up through a small incision on the, क्या होगा इसका आंसर? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जवाब स्क्रोटम, एक्सक्रोटम, एक्सक्रोटम। इसके बाद देखिए, the medical termination of pregnancy amendment act was enacted by the government of India. क्या होगा इसका आंसर? एमटीपी इंडिया में, इंडिया अमेंडेंट पूछा गया है, ध्यान रखिएगा, अमेंडेंट एक्ट, अमेंडेंट एक्ट। हाँ, अब आंसर सही आ रहा है लवली, बिल्कुल सही, 2017, ध्यान रखिए इस बात को, 2017। तो क्या होगा यहां पर? 2017। अब ये सही है आंसर। चलिए इसको देखते हैं, MTP are consider relatively safe up to, बताइए सेफ अप टू 12 वीक, बिल्कुल सही, 12 वीक, 12 वीक, बहुत, बहुत सही, 12 वीक्स, 12 week. Involuntary termination of pregnancy before full term is called MTP. बताइए ट्रू और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स। रिपीट किया है, देखते हैं कौन सही करता है, ट्रू और फॉल्स। बिल्कुल सही, ब-, बिल्कुल सही, बहुत अच्छा आप लोग पकड़ लिए हैं, बिल्कुल सही। यहां पर इन नहीं होगा, वॉलंटरी होगा, अभी रिपीट किया है, इंटेंशनल होगा, तो ये क्या है, फॉल्स है। In vasectomy a whole part of the vas deferens is removed और tied up through a small incision on the scrotum. True और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स। फिर से देखिए जल्दी, ज-, जल्दबाजी नहीं, थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए स्टेटमेंट। बिल्कुल सही हर्षित कुमार, यस सही है बेटा। यहां पर देखिए बच्चों, सर जी ये देखिए होल नहीं होगा, small part, small part, whole नहीं होगा, स्मॉल, बिल्कुल सही जिसका स्मॉल पार्ट।
Except of, except for hepatitis B. यहां पर बताना है, एक और एग्जांपल है, and H I V infection, other disease are completely curable if detected early or treated properly. बताइए एक और डिजीज का नाम, जेनाइटल हर्पिस या जेनाइटल वार्ट, जेनाइटल हर्पिस या जेनाइटल वार्ट। बिल्कुल सही, जेनाइटल हर्पिस, जेनाइटल हर्पिस बिल्कुल सही है। अच्छा ये बताइए, genital wart caused by, genital wart caused by virus या बैक्टीरिया? ऑप्शन आपके सामने है, वायरस या bacteria. Genital wart caused by, genital wart caused by bacteria और वायरस। बिल्कुल सही, वायरस होगा, और वायरस का नाम है human papilloma virus, HPV, HPV. Next देखते हैं, इन टेक्निक, टेक्निक का नाम बताना है। The semen collected either from the husband और healthy donor is artificially introduced either into the vagina और into the uterus of the female. बिल्कुल सही, एआई होगा, AI artificial insemination, artificial insemination. The reason for infertility could be many physical, congenital disease, drug. यहां पर बताइए एनसीईआरटी की लाइन है, क्या मिसिंग है, और इवन साइकोलॉजिकल। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल इम्यूनोलॉजिकल। क्या होगा आंसर? इम्यूनोलॉजिकल। बिल्कुल सही जवाब, immunological. Zygote or early embryo up to 8 blastomere transfer into the called zygote intrafallopian tube. हाँ, जेड आई एफ टी है, जेड आई एफ टी। बताइए कहां पर इंसर्ट किया जाता है? Fallopian tube, fallopian tube, fallopian tube. अच्छा ये बताइए, मोर देन अगर होगा तब, more than 8 blastomere, more than 8 blastomere, तो क्या बोलेंगे? More than 8 blastomere, more than 8 blastomere, बताइए जल्दी से। मोर देन 8 ब्लास्टोमियर, तो आंसर क्या होगा? यूटेरस, क्या बात है, और यूटेरस। अब आंसर क्या होगा? I U T, I U T, intra uterine transfer, intra uterine transfer. अच्छा ये बताइए जीआईएफटी में क्या किया जाता है? जीआईएफटी में किसका ट्रांसफर? जीआईटी में किसका ट्रांसफर और किसमें किया जाता है? जीआईएफटी में किसका ट्रांसफर और किसमें? बिल्कुल सही, गैमिट है, गैमिट में ओवम या स्पर्म, बिल्कुल सही सिमरन, ओवम होगा। और किसमें? यूटेरस या फैलोपियन ट्यूब, बिल्कुल सही जवाब फैलोपियन ट्यूब, यस फैलोपियन ट्यूब। कुछ क्वेश्चन है, आंसर बताइए, इसका आंसर बताइए आप फटाफट, क्या होगा answer? In India human population crossed 1.2 billion in 1.2 billion in 2000। एक बार और चेक करिए, ऑप्शन फर्स्ट हर्षिता वर्मा, मैं सी, बिल्कुल सही जवाब सी होगा, मैं, मैं 2011। अच्छा ये बताइए वर्ल्ड का, मई 2011 में वर्ल्ड का क्या होगा? वर्ल्ड का पॉपुलेशन बताइए, वर्ल्ड का पॉपुलेशन इन मई 2011, वर्ल्ड पॉपुलेशन 6 नहीं, एक बार और चेक करिए, पेज नंबर 59, बिल्कुल सही जवाब जेसिका, क्या बात है, बहुत अच्छा जवाब दे रही हैं आप, बिल्कुल सही, 7.2 मिलियन, सॉरी बिलियन, 7.2 बिलियन, बिल्कुल सही जवाब, 7.2 बिलियन, यस। यहां पर देखिए, ये बताइए किसका फिगर है? Which contraceptive does the following diagram represent? क्या बिल्कुल सही जवाब ए हो, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, इम्प्लांट है ये, इम्प्लांट। चलिए ये बताइए, in which one of the following procedure sperm is directly injected into an ovum to form a zygote? क्या आंसर होगा?
क्या आंसर होगा इसका? बिल्कुल सही सी, बिल्कुल सही सी होगा, आईसीएसआई इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, बिल्कुल सही जवाब। Which is the correct matching, बताइए कौन सा करेक्ट मैचिंग है? सहेली, reproductive health programme, legal abortion और प्रीनेटल सेक्स डिटर्मिनेशन। बिल्कुल सही ए ऑप्शन आ रहा है। सहेली का मतलब क्या है? सीडीआरआई है, आरसीएच है, आरसीएच का reproductive and child health care, और लीगल एबॉर्शन का मतलब एमटीपी, प्री ये एमनियोसेंथेसिस, ऑप्शन 1 यानी ए करेक्ट है, बिल्कुल सही। इनफर्टिलिटी इज, इनफर्टिलिटी इज समरी से क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन समरी से है, पेज नंबर 65। बिल्कुल सही जवाब यस डी होगा। यानी यहाँ पर देखिए inability to conceive after protected नहीं होना चाहिए, 1 ईयर नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। Inability to produce children after to protected ये रॉन्ग है, अनप्रोटेक्टेड। तो inability to conceive और produce children even after 2 year of unprotected, ध्यान रखिएगा अनप्रोटेक्ट प्रोटेक्टेड, तो सही जवाब है आपका। यहां पर बताइए ये किसका फिगर है, जल्दी से बत-, जल्दी से बताइए सर जी किसका फिगर है ये? यस बी होगा, क्या होगा? सी होगा। वास डिफरेंस इसमें रिमूव किया जाता है, वास डिफरेंस, वास डिफरेंस। 29 बताइए ये फिगर 29 ये फिगर बताइए।
ट्यूबेक्टोमी, ट्यूबेक्टोमी। ये बताइए क्या रिमूव किया जाएगा? स्मॉल पार्ट कौन? स्मॉल पार्ट, बिल्कुल सही, फैलोपियन ट्यूब। आंसर बताइए इसका। अभी आपने बताया है नेचुरल होगा, नेचुरल या ट्रेडिशनल, बिल्कुल सही, नेचुरल और ट्रेडिशनल, नेचुरल और ट्रेडिशनल, नेचुरल और ट्रेडिशनल, नेचुरल और ट्रेडिशनल। तो इस तरह छोटा सा ये चैप्टर था, प्यारा था, और आपका ये चैप्टर बहुत अच्छा तैयार है। जितने क्वेश्चन है बहुत मैक्सिमम क्वेश्चन कवर कर लिए गए हैं और इस तरह रिवीजन हो चुका है। आप अच्छे से एग्जाम टेस्ट दीजिएगा, बीटी का बायोटॉपिक टेस्ट का रिवीजन था ये। थैंक यू, शुक्रिया सादिक शेख, शुक्रिया, शुक्रिया अनन्या, थैंक यू, शुक्रिया अनीसी, थैंक यू सौरभ, हर्षित, अंजलि, बिल्कुल बिल्कुल थैंक यू सिमरन, प्रीतम, ललन कुमार, नितिन राजपूत, शालिनी, साक्षी, हफीजर रहमान, बिल्कुल okay bye, Bimlesh Yadav yes thanks, bye bye, Jessica Gautam, Sadiq Sheikh bye bye, बिल्कुल बाय बाय बेटा। चलिए ओके, गुड नाइट। पढ़िए खूब अच्छे से, अपना ध्यान रखिए और पढ़ाई करिए। जो गलतियां हैं वो सारे दूर कर दीजिए। बिल्कुल good night, thank you, okay bye bye.